हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि बहुत बढ़िया हो गया और मैं बता दूं कि मैं बहुत बढ़िया हूं, शानदार हूं। तो मैं बहुत बहुत आपका स्वागत करता हूं हमारे इस खास शो में। मैं आपका दोस्त, आपका भाई, आपका टीचर, आपका मेंटोर और आपकी इस सीए जर्नी का साथी Mohit Srivastava, in fact CA Mohit Srivastava. जी हाँ, मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ आपका फेवरेट सब्जेक्ट अकाउंटिंग, और जिसे हम प्यार से क्या बोलते हैं आईसीएआई की भाषा में, principle and practice of accounting. इसको हम शॉर्ट में क्या बोलते हैं अपने घर में, अकाउंटिंग। जी हाँ, तो आप लोग जो मेरे से पहले भी पढ़े हुए हैं वो अच्छे से जानते हैं इलेवन ट्वेल्थ में कि हमने इसको कितना इन डेप्थ जाके पढ़ा था वहाँ पर। और जो पहली बार पढ़ने वाले हैं उन लोगों को मैं बिल्कुल वैसे ही पढ़ाऊंगा, इनफैक्ट सभी को मैं ऐसे ही पढ़ाने वाला हूं कि जैसे हम फर्स्ट टाइम अकाउंटिंग कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इस बैच में बहुत से बच्चे ऐसे भी हैं जो साइंस स्ट्रीम से बिलोंग करते हैं, उनके लिए अकाउंटिंग वर्ड ही क्या है, एक नया है। और बहुत से कॉमर्स के मेरे साथी ऐसे हैं जिन्होंने बचपन में अकाउंटिंग पढ़ी थी, बस उतनी ही पढ़ी थी जिससे वो पास हो सके। लेकिन यहाँ पर जो आपने बचपन में इलेवन ट्वेल्थ में अकाउंटिंग पढ़ी है अकेडमिक्स में, और यहाँ पर सीए कोर्स में जो आपको अकाउंट्स पढ़नी है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होने वाला है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपने कुछ क्वेश्चंस कर लिए, कुछ सेम पैटर्न के क्वेश्चन कर लिए और आपको नंबर मिल जाते थे। लेकिन यहाँ पर आपको इन डेप्थ नॉलेज होनी ज़रूरी है और जिससे आपको आगे दिक्कतें ना हो। और ये सब्जेक्ट जो है ये इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, इसकी इंपॉर्टेंस हम इस बात से ही लगा पाएंगे कि ये सब्जेक्ट हमें फाउंडेशन में भी पढ़ना है, ये सब्जेक्ट हमें इंटर में भी पढ़ना है और यही सब्जेक्ट हमें फाइनल में भी पढ़ना है। जी हाँ, ये हर लेवल पर हमारा साथ देगा। तो हमारा भी कर्तव्य है, हमारा भी धर्म है कि हम इसका साथ दें और इसको अच्छे से सीरियस होकर के, सिंसियर होकर के इनफैक्ट पढ़ें। सर समझ आ गया, इसकी इंपॉर्टेंस समझ आ गई है। अब इसके आगे क्या, इसके आगे सबसे पहले आपको क्या करना है मेरे साथ और आईसीएआई हमसे क्या डिमांड रखता है वो मैं आपको बताने वाला हूं। ये पहला लेक्चर है, जी हाँ, ये पहला लेक्चर है। इसके अंदर आपको मैं आगे की राह जो हम तय करने वाले हैं उसमें आपका क्या रोल है, मेरा क्या रोल है, हम लोग क्या-क्या करने वाले हैं, उसके बारे में संक्षेप में आपको मैं कुछ बातें बताऊंगा और फिर मैं आपको लेके चलूंगा आपके सिलेबस में और हम पढ़ाई चालू कर देंगे आज से ही। जी हाँ, कोई फालतू की बकैती नहीं, कोई टाइम पास नहीं, सीधा अभी कुछ बात करके कुछ जो इंपॉर्टेंट है हमारे सिलेबस के लिहाज से भी वो जान करके और फिर हम आगे बढ़ेंगे अपने सिलेबस में। आज ही हम पढ़ाई भी चालू कर देंगे। जी हाँ, बिल्कुल आपने सही सुना। तो सर सबसे पहले तो ये बताइए, ये जो सब्जेक्ट है ये कितने मार्क्स का आएगा एग्जाम में? जी हाँ, ये हंड्रेड मार्क्स का हमारे एग्जाम में आने वाला है। और मजे की बात तो दोस्त ये है कि ये पूरा सब्जेक्टिव है। सर सब्जेक्टिव है, इसका मतलब एक बात क्लिक हो रही है दिमाग के अंदर कि हमारे फाउंडेशन में टोटल चार सब्जेक्ट हैं, जिसमें से दो एमसीक्यू बेस्ड हैं, यानी दो ऑब्जेक्टिव हैं। वहां अगर ऑब्जेक्टिव बेस्ड हमें पेपर देना है तो वहां पर नेगेटिव मार्किंग हो जाती है। सर इकोनॉमिक्स और मैथ में नेगेटिव मार्किंग हो जाती है अगर हमने गलत आंसर को चुना।
लेकिन सर अब ये सब्जेक्टिव एग्जाम है, तो अगर यहाँ पर अगर तुमने गलत भी करा अपना फाइनल आंसर तो डरने वाली कोई बात नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको अकाउंटिंग में स्टेप वाइज मार्किंग मिलेगी और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, पूरे हंड्रेड मार्क्स आपके साथ रहेंगे। जी हाँ, बहुत बढ़िया बात हो गई है तो। जी हाँ, क्यों? क्योंकि ये कैसा पेपर है? ये डिस्क्रिप्टिव पेपर है, ठीक है ना। ये बहुत बढ़िया हो गया हमारे लिए, डिस्क्रिप्टिव पेपर है हमारा ये, वेल डन, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, वेलकम करता हूँ, मोस्ट से भी ज़्यादा मोस्ट वेलकम करता हूँ हमारे इस शो में, जिसके अंदर हम अकाउंटेंसी को जिएंगे, अकाउंटेंसी को पढ़ेंगे और उसको इन डेप्थ समझेंगे, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया, अच्छा लग रहा है अभी तक सुन के। हाँ अभी और अच्छा लगेगा कि जैसे कि हमारे CA Foundation में चार पेपर हैं, हमें एक एक करके एग्जाम देने हैं और सबसे पहला पेपर ही हमारा कौन सा है? सबसे पहला पेपर ही हमारा अकाउंटिंग का है, यानी principle and practice of accounting. Sir इसके अंदर हमें क्या क्या पढ़ना है? देखो इसके अंदर टोटल हमारे ग्यारह चैप्टर्स हैं, टोटल ग्यारह चैप्टर प्लस दो मॉड्यूल। जी हाँ, दो मॉड्यूल, एक मॉड्यूल में आपके सात चैप्टर एंड रिमेनिंग चार चैप्टर आपके सेकंड मॉड्यूल में, जिसके अंदर कुछ कुछ यूनिट्स भी हैं। जैसे चैप्टर वन पढ़ेंगे तो चैप्टर वन के अंदर ऑलमोस्ट छः यूनिट हमें पढ़नी है, छः से सात यूनिट। हाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सर ऐसे ही चैप्टर टू, उसके अंदर भी छः यूनिट्स हैं। हाँ सर उसके अंदर भी छः यूनिट है। फिर उसके बाद बी आर एस, उसके अंदर कोई यूनिट नहीं, इकलौता अकेला काफ़ी है। तो इस प्रकार से कहीं कहीं यूनिट्स हैं, कहीं कहीं यूनिट्स नहीं है, कहीं कहीं एक दो यूनिट्स हैं चैप्टर के अंदर। तो इस हिसाब से हमारा टॉपिक बाइफर्केट होता है पूरा सिलेबस का। तो सर इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है? सबसे पहले तो जो बचपन में तुमने पढ़ा है वो पढ़ना है, साथ में जो तुमने बचपन में नहीं पढ़ा और वो तुम्हें अब पढ़ाने को दिया जा रहा है तो तुम्हें वो पढ़ना है, ठीक है। तो जो बचपन में पढ़ा है उसे इन डेप्थ पढ़ना है पहले, और जो नया सिलेबस ऐड हुआ है यानी जो नए टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं वो भी हमें मिलेंगे इसके अंदर पढ़ने के लिए। हाँ सर बिल्कुल सही है सर, लेकिन जो बच्चों ने पढ़ा था वो तो कुछ भी याद नहीं है, और वो जो मेरा दोस्त जो बैठा हुआ सर मैं तो साइंस में था, मैंने तो बचपन में साइंस में ये सब देखा ही नहीं, अकाउंट वगैरह क्या होती है, मुझे तो अकाउंट्स की डेफिनेशन भी नहीं पता है, तो मैं कैसे समझूंगा सारी चीज़ें। तो मेरे दोस्त इसी समस्या का निजात पाने के लिए मैं आपके सामने आपके साथ हमेशा तत्पर हूं, और मैं आपके साथ हमेशा तब तक हूं जब तक आप पास नहीं हो जाते। जी हाँ, मैं ये वादा नहीं करूंगा कि मैं आपके साथ एग्जाम तक हूं, एग्जाम वाले दिन भी हूं, मैं आपके साथ आपसे वादा करता हूं जब तक आप पास नहीं हो जाते मैं आपके साथ हूं। हमारा साथ आपके साथ टिल यू पास, ठीक है, क्लियर है। तो आपको कभी भी कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी किसी चीज़ से रिलेटेड आपको कुछ पूछना है तो आप मुझसे मेरे पर्सनल नंबर पे Whatsapp करके भी पूछ सकते हैं, और आप मुझसे Telegram पे भी पूछ सकते हैं, और जो हमारे पास टीम का नंबर है आप टीम के थ्रू भी पूछ सकते हैं। और कुछ टेक्निकल इश्यूज़ के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए कि उसको कैसे रिजॉल्व करना है, तो आपको हर तरीके से जितना भी हम आपको सपोर्ट कर सकते हैं या जो भी हेल्प कर सकते हैं अपने एंड पर, उससे ज़्यादा ही करने का अटैम्प्ट करेंगे। बस आपको क्या अटैम्प्ट करना है, आपको सिंसियर रहना है, बस आपको इतना अटैम्प्ट करना है, जो यहाँ मैं आपसे करवाऊंगा आपको वही करना है।
जो मैं बोलता चलूंगा आपको उसी राह पर चलते चलना है, बस इतना करना है। और आपके जो एग्जाम में मार्क्स आएंगे वो चमकते हुए आएंगे और आप फाउंडेशन क्लियर करके रहेंगे। बस मेरी बात माननी है। क्यों सर आपकी बात क्यों माने, आप पे भरोसा क्यों करें? दोस्त तुम्हारा जो दर्द है वो दर्द मैंने फील किया है। क्यों? क्योंकि मैं भी बहुत समय पहले तक वहाँ बैठा करता था। सर वहाँ कहाँ पे? जहाँ आज तुम बैठे हो, इस स्क्रीन के दूसरी साइड। जी हाँ, तो मैं भी तो फाउंडेशन करके ही आज यहाँ पहुँचा हूँ। मैंने भी तो फाउंडेशन क्लियर करा है, इंटर क्लियर करी है, आर्टिकलशिप क्लियर करी है, देन फाइनल क्लियर करा है, तब जा करके मैं भी सीए में बना हूँ। तब जा करके मुझे मेरे नाम के आगे ये दो प्राउड वर्ड लगाने का मौका मिला है। तो ये दो वर्ड तुम्हारा भी वेट कर रहे हैं। बस इसीलिए मैं आपके साथ जो बोलता चलूं, क्योंकि मैं समझ सकता हूं आप लोग कितना सैक्रिफाइस करने वाले हो और कितना कुछ आपको अभी चीज़ों को लेकर के चलना है, क्योंकि आपके बहुत से दोस्त होंगे जो घूमेंगे फिरेंगे, पार्टी करेंगे, मस्त माहौल में रहेंगे, लेकिन आपको क्या करना पड़ेगा? पढ़ाई करनी पड़ेगी। आपको उनसे जेलसी भी हो सकती है कि ऐ दोस्त तू कितना मजे कर रहा है और मुझे सिर्फ पढ़ना पड़ रहा है, मेरी क्लासेस हैं सुबह सुबह और तू सो रहा है सुबह सुबह। मैं शाम को भी क्लास लेकर के आ रहा हूं, मुझे होमवर्क भी करना है, तू शाम को घूमने जा रहा है। ऐ दोस्त क्या यही जीवन है तेरा और मेरा? जी हाँ, यही जीवन है उसका और आपका। बस ये कुछ समय की बात है, ये कुछ समय की पीड़ा रहेगी, कुछ समय का सैक्रिफाइस, क्योंकि सैक्रिफाइस जितना बड़ा होगा सफलता उतनी ही चमकदार होगी। ये तो आपने सुना ही होगा कहीं ना कहीं। ध्यान रखना, जितना आज सैक्रिफाइस करेंगे और अपने गोल को अचीव करने के लिए सैक्रिफाइस कर रहे हैं, ऐसा थोड़ी है कुछ टाइम पास कर रहे हैं हम, हम कुछ प्रोडक्टिव कर रहे हैं, हम कुछ इंपॉर्टेंट कर रहे हैं, तो वो करने के लिए हमें अगर कुछ सैक्रिफाइस करना है तो आज सैक्रिफाइस करने को तैयार हैं। क्यों? क्योंकि कल जब हम मस्ती करेंगे तो वो अपनी पूरी लाइफ को सैक्रिफाइस कर रहे होंगे, वो पूरी लाइफ भर क्या कर रहे होंगे, वही जो आज मस्ती कर रहे हैं, हो सकता है उनमें से बहुत से लोग पूरी लाइफ भर बस एक बहुत ही मिनिमम जॉब करते रह जाएं और अपने जीवन के 10 से 12 घंटे उसी में अपना व्यतीत करें। और वहीं आज अगर तुमने अपने जीवन के 10-12 घंटे अगले 3-4 साल लगा लिए अच्छे से मेरे साथ, तो आप सीए बनने के बाद कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। हाँ, जो आपको करना है आप कुछ भी कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपके पास एक ऐसी डिग्री है जो आपको हर समय ये कॉन्फिडेंस देगी कि आपको कोई रोक नहीं सकता। आप जो करना चाह रहे हैं अगर आप वो कर गए तो, तो क्या ही बात। अगर जो आप करना चाह रहे हैं, जो अपना पैशन इंटरेस्ट फॉलो करना चाह रहे हैं, अगर वो नहीं कर पाए, उसके बाद भी ये डिग्री आपको उस लेवल पे लेके जाएगी जितना जहां पहुंचना लोगों का सपना होता है बहुत से। तो ये हमें पहचान करनी है कि हमें आज क्या करना है, हमारे लिए क्या प्रायोरिटी है, हम क्या करना चाहते हैं। क्या करना चाहते हैं? जी हाँ, हम पढ़ना चाहते हैं। समझ आया पहले कि हम, क्योंकि ये बातें जो हैं ये आज पहली क्लास में ही कर लेनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारा सफ़र थोड़ा लंबा रहने वाला है। इस सफ़र में कभी-कभी सफ़र करना पड़ेगा, है ना। इस हिंदी वाले सफ़र में कभी-कभी इंग्लिश वाला सफ़र भी आ जाएगा बीच-बीच में। क्यों? क्योंकि जब तुम देखोगे कि आज क्या है, कुछ फेस्टिवल है, बर्थडे है, घर में फंक्शन है, पार्टी है, शादी का माहौल है, लेकिन तुम्हें वो सब सेक्रीफाइस करके क्लास अटेंड करनी पड़ेगी। बहुत सी बार तुम्हें वो सब सेक्रीफाइस करके एग्जाम की तैयारी करनी पड़ेगी। और हमारा आईसीएआई तो इतना खतरनाक है और इतना प्यारा है कि वो क्या करता है, तुम्हारे एग्जाम ऐसे टाइम पे रखेगा जिस समय या तो तुम्हारे बर्थडेज का सीज़न होगा या फेस्टिवल का सीज़न होगा। ये तो आपको बचपन से ही पता है, है ना। चाहो तो अपने एग्जाम की डेट देख लो, मंथ देख लो, कितनी मज़ेदार मंथ में हमारे एग्जाम पड़ते हैं, एकदम मज़ेदार। गर्मी में सर्दी का माहौल और सर्दी में गर्मी का एहसास बच्चे को हो जाता है अगर वो सही से पढ़ाई करके नहीं गया सेंटर पर तो। ठीक है सर, समझ आ गया। ये पेपर वन होगा, हर पेपर के बीच में हमें एक एक दिन का गैप मिलेगा जब एग्जाम होंगे, ये मैंने आपको अभी बता दिया। और उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं, अपने सिलेबस की ओर डुबकी मारते हैं थोड़ा सा। अब तुम्हें क्या क्या करना है मेरे साथ? सर आपने बोला था कि जो मैं बोलूं वैसा करते चलना। हाँ सर, तो देखो तुम्हें यहाँ से एक प्रॉपर बुक मिलेगी, concept book, question book, plus आप लोगों को मेरे साथ जो मैं यहाँ करवाऊंगा वो नोट्स बनाने पड़ेंगे। उस बुक के अंदर क्या होगा सर, आईसीएआई के जितने भी क्वेश्चंस हैं, जो भी स्टडी मैट के क्वेश्चन है, वो सारे उसके अंदर सॉल्व्ड मैनर में होंगे और मैं आपसे वो सॉल्व करवा के भी ले लूंगा साथ साथ ही। प्लस उसमें क्या होगा, और जो प्रीवियस ईयर में पेपर आए हुए हैं वो क्वेश्चन भी उसमें इनकॉर्पोरेट कर रखे हैं। आईसीएआई जो एमटीपी आरटीपी देता है उसके क्वेश्चन भी उसमें इनकॉर्पोरेट कर रखे हैं। तो वो एक प्रॉपर परफेक्ट बुक है आपकी प्रैक्टिस के लिए। उस बुक से अगर प्रैक्टिस कर ली तो आप लोगों को कुछ और बचता ही नहीं है करने के लिए, क्योंकि आपने हर तरीके का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लिया, प्रैक्टिस कर ली। उससे बाहर क्या ही आएगा दोस्त पेपर में, नहीं आएगा, वही आएगा जो उसके अंदर दे रखा है। डिजिट और नाम अलग हो जाएंगे क्वेश्चन के, बाकी कॉन्सेप्ट वही रहेगा, उसमें और कोई चेंज नहीं होगा। ये मैं आपसे कह रहा हूं, क्योंकि जितना मैंने करवाया अगर उतने क्वेश्चंस आपने अच्छे से भी कर लिए तो आपका बेड़ा पार है। और अगर मेरी बात नहीं मानी तो बेड़ा पार बेड़ा गर्क भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन मुझे पता है तुम बहुत इंटेलिजेंट और बहुत ही होनहार बालक हो, तो तुम क्या करोगे, हमारे जो भी गाइडेंस होंगे, जो भी बातें होंगी, आप उनको फॉलो करो। आपने जैसे अभी यहाँ बोला, बिल्कुल करोगे कि नहीं करोगे, एक बार बताओ, करेंगे? हाँ करेंगे। साथ दोगे मेरा? जी देंगे, ठीक है, बहुत वेरी गुड। तो अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें एक प्रॉपर नोटबुक बनानी है दो सौ से ढाई सौ पेज की, जिसके अंदर जो मैं यहाँ तुम्हें नोट्स लिखवाऊंगा वो तुम्हें हैंड रिटर्न खुद बनाने हैं। मैं यहाँ पे बहुत सी चीज़ें करवाऊंगा जो तुम्हें करनी पड़ेंगी, वो तुम्हें अपने नोट्स में साथ साथ ही लिखते चलना मेरे साथ, जैसे क्या होगा आसानी रहेगी। प्लस एक पेन का यूज़ मत करना, मल्टी कलर पेन लेना अपने साथ, जैसे कि रेड ब्लैक एंड ब्लू, तीन कलर के पेन तो मस्ट है मेरी क्लास में, ये होना चाहिए। प्लस साथ में स्टिकी नोट्स लेकर के रखना अपने साथ कि कुछ अगर स्मॉल टॉपिक है या स्मॉल कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, उसका सॉल्यूशन अगर मिलता है तो उसको वहीं उसी टॉपिक के साथ अटैच कर लिया। तो ये कुछ छोटी छोटी बातें हैं जो हमारी पढ़ाई को दूसरों से अलग बनाएंगी और हमारी पढ़ाई को इंटरेस्टिंग बनाएंगी, क्योंकि सिर्फ पढ़ना काफ़ी नहीं है, हम पढ़ किस तरीके से रहे हैं वो डिसाइड करेगा पास या फेल का फ़र्क। तो हमें अगर पास होना है तो हमें उन छोटे छोटे में भी जो गलतियां हैं उनमें गलतियां नहीं करनी है, उनको आज पहले दिन से ही हम उनको क्या करेंगे, उनको भरते चलेंगे, है ना। याद करो जब महेंद्र सिंह धोनी ने 2011 का वर्ल्ड कप जीता था as a captain, as a captain, तब क्या हुआ था? तो उन्होंने उस 2011 में जो मैचेस हुए थे सिर्फ उस दिन प्रैक्टिस नहीं करी थी, उन्होंने उससे 3 से 4 साल पहले अपनी छोटी छोटी गलतियों पे काम करना चालू कर दिया था। उन्होंने 3 से 4 साल पहले ही अपनी एक ऐसी टीम बना ली थी जो उन्हें 2011 वर्ल्ड कप में एक बहुत बड़ा रोल निभाने वाली थी उनके जीत में, जिससे हमें 2011 का वर्ल्ड कप जीतने को मिला और हम एज ए इंडियन पूरा प्राउड फील कर पाए कि हाँ हमारे पास वर्ल्ड कप आया। और पूरा टीम गेम था, हर प्लेयर ने अपनी परफॉर्मेंस दी थी उस उस वर्ल्ड कप में। अगर आप देखोगे कभी हाईलाइट जाकर के देखना कि कोई सा भी प्लेयर उठा लो, सचिन तेंदुलकर साहब, Sehwag, Virender Sehwag, Gautam Gambhir, Yuvraj Singh, Mahendra Singh Dhoni as a captain बहुत अच्छे डिसीजन लिए। बॉलिंग में देख लो, Zaheer Khan, Munaf Patel, Harbhajan Singh, everyone was to the point, सब ने बहुत बढ़िया किया। विराट कोहली उस समय हम साथ थे टीम के, यंगस्टर थे, तब भी काफ़ी क्रूशियल मैच में उन्होंने रोल निभाया जीत में। तो वो 2011 वाले दिन ये डिसाइड नहीं हुआ आज कौन खेलेगा, किसकी फिटनेस क्या रहेगी, वो पहले से 3 साल पहले प्री प्लान था कि हमें क्या खेलना है, क्या नहीं करना है, कौन सा प्लेयर टीम में होगा, किसकी क्या गलतियां हैं, उन पर काम करके रखना है हमें। तो वो सब पहले से प्लान था, वो सब उन्होंने डेली प्रैक्टिस करी, तब जाकर के 2011 का वर्ल्ड कप वो जीत पाए। तो सेम हमारा कोर्स भी है, हमारा कोई कोर्स ये 100 मीटर की स्प्रिंट रेस नहीं है दोस्त, ये पूरा एक मैराथन है। और जब बात मैराथन की आती है तो हमें अपने साथ सारे हथियार, सारे जो भी हमारे काम की चीज़ें हैं वो हमें पहले से तय करनी चाहिए और कौन कौन सी गलती हम कर सकते हैं उन सबको आज ही फिल कर लेना चाहिए, जिससे बड़े मैच में गलती ना हो। जो गलती करनी है नेट प्रैक्टिस में कर लेंगे, तो जो गलती करनी है मेरे साथ क्लास में कर लेना, प्रैक्टिस में कर लेना, लेकिन वहाँ गलती नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? हम पहले ही इतना कुछ कर चुके होंगे, अपनी छोटी छोटी गलतियों पे काम कर चुके होंगे। और रही बात नोट्स को कलरफुल क्यों बनाना है, नोट्स को कलरफुल इसलिए बनाना है क्यों? क्योंकि खूबसूरती किसको नहीं पसंद है दोस्त, है ना। खूबसूरती, खूबसूरत अगर तुम्हें गार्डन मिले, खूबसूरत अगर मौसम हो तो देखने का मन करता है उसको, उसके साथ समय बिताने का मन करता है, है ना। खूबसूरत लोगों के साथ समय बिताने का मन करता है, तो खूबसूरती किसको नहीं पसंद। तो खुद सोचो, अगर तुम्हारे नोट्स भी सुंदर, सुशील और सभ्य होंगे तो तुम्हारा उनको पढ़ने का मन करेगा कि नहीं करेगा? उनको बार बार देखने का मन करेगा, करेगा कि नहीं करेगा बताओ। कोई अगर खूबसूरत चीज़ या खूबसूरत इंसान तुम्हारे आसपास हो तो क्या उसको देखने का मन नहीं करेगा? करेगा, है ना। उसी प्रकार से अपने नोट्स भी ऐसे बना लो कि तुम्हें उन्हें बार बार देखने का मन करे और देखोगे तो पढ़ने का मन भी करेगा। तो बस वही कॉन्सेप्ट लगाना है अपनी पढ़ाई में, लगाया तो आगे बढ़ते हैं। तो उसी प्रकार से हम लोग अब शुरू करने वाले हैं अपना चैप्टर नंबर वन, जिसके अंदर कुछ यूनिट है, उसके अंदर भी पहली यूनिट चालू करेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होने वाला है देखो, जैसा कि मैं तुम्हें बता चुका, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत, CA foundation level and accounting का पेपर, जो कि पेपर नंबर वन होने वाला है।
हंड्रेड मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव होगा ये, ठीक है। No negative marking, no negative marking for accounting paper. हाँ, लेकिन जो हमारे एमसीक्यू पेपर है, जैसे मैथ का हो गया या इकोनॉमिक्स का हो गया, वो उसमें क्या है, नेगेटिव मार्किंग वहां पर होगी ही पॉइंट टू फाइव की। यहाँ पे हमारे पास ये अच्छी खबर है। क्लियर? तो चलिए, तो अब मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ, अकाउंटिंग। हाँ सर ये तो आपने बता दिया, लेकिन अकाउंटिंग में भी क्या, क्योंकि देखो हम अकाउंटिंग पढ़ने जा रहे हैं और मेरे बहुत से दोस्त ऐसे हैं जो मैं आपको पहले ही बता चुका कि साइंस बैकग्राउंड से हैं या जिन्होंने पहले अच्छे से अकाउंटिंग नहीं पढ़ी, तो मैं ऐसे पढ़ाऊंगा कि सब लोग जीरो लेवल पर हैं। तो मैं, अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है तो आपके लिए बहुत बड़े की रिवीजन हो जाएगा और हो सकता है कुछ नया ही सीख जाओ, लेकिन जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा उनके लिए भी मुझे ये पढ़ाना है। तो अब मैं ये नहीं बताऊंगा पहले कि अकाउंटिंग क्या है दोस्त, मैं ये बताना पसंद करूंगा कि अकाउंटिंग क्यों है। ऐसा क्या हुआ इस संसार में कि हमें अकाउंटिंग पढ़नी पड़ रही है? क्या जीवन अच्छा नहीं चल रहा था आज से बहुत से वर्षों पहले कि हाँ सब कुछ चल तो रहा था, उठ रहे थे, सो रहे थे, अपना काम धंधा कर रहे थे और खा पी रहे थे, मौज मस्ती में रह रहे थे, मौज उड़ा रहे थे जीवन के, और बस जीवन चल रहा था। तो ऐसा क्या हुआ एक दिन कि अकाउंटिंग का सिलेबस बन गया और तुम्हें पढ़ना पड़ रहा है? क्या ये सिर्फ एक सोची समझी साजिश थी कि जो तुम्हें आज CA Foundation करोगे कि तुम्हें पढ़ाया जाए, तुम्हारा सिलेबस बढ़ाया जाए? क्या उस उस साजिश के तहत ये चीज की गई है कि अकाउंटिंग का सिलेबस बनाते हैं, चलो इन बच्चों को परेशान करते हैं? क्या ये सोच थी उसके पीछे या इसके पीछे कुछ और वजह थी? क्या वजह रही होगी? कुछ तो वजह रही होगी, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता दोस्त, है ना? हाँ सर, कुछ तो वजह रही होगी। तो उस वजह को जानेंगे मेरे साथ आज। पहले सर ये हमारे कोर्स से कैसे रिलेटेड है? देखो, अब वो बचपन के दिन गए जहां तुम्हें चार क्वेश्चन करवाए, तुमने वो चार क्वेश्चन होमवर्क में कर लिए उसके अलावा, और तुम पेपर में लिखे और तुम पास हो गए। आज यहां पर जब तुम सीए करने आए हो तो तुम्हें सब कुछ जानना जरूरी है कि क्यों है, क्या है, क्योंकि कॉन्सेप्ट जितना स्ट्रांग होगा पास होना उतना ही आसान होगा। अगर कॉन्सेप्ट जितना भी वीक होगा उतना ही दिक्कतें होंगी। और हमारा तो कोर्स ही क्या है, फाउंडेशन लेवल है, तो हमारी तो फाउंडेशन ही जितनी स्ट्रांग होगी, हमारी जो सीए की जो बिल्डिंग बनेगी अल्टीमेटली हम जितने अच्छे सीए बनेंगे, जितना डिपेंड करता है किस पे, हमारी फाउंडेशन पर, है ना। दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा, क्या वो सिर्फ ऊंची बिल्डिंग है? क्या उसकी फाउंडेशन स्ट्रांग नहीं होगी? क्या वो ऐसे ही टिकी इतनी बड़ी बिल्डिंग? नहीं। जितना वो ऊपर है उसकी फाउंडेशन कितनी स्ट्रांग होगी, सोच के देखो, है ना, बहुत स्ट्रांग होगी उसकी फाउंडेशन। कुतुब मीनार इतनी ऊंची बिल्डिंग है, गिर क्यों नहीं जाती नालायक है, गिरेगी कैसे? क्योंकि फाउंडेशन इतनी स्ट्रांग।
तो फाउंडेशन बहुत ज़रूरी है इसलिए। और हमारा तो सीए का सिलेबस का स्टेप वन ही क्या है, तुम्हारी फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करना। तो जितने भी कॉन्सेप्ट, जितनी भी चीज़ें हैं, उसको जितना घोट घोट के अपने अंदर उतार लोगे उतना ही अच्छा तुम्हारा सीए का सिलेबस बनेगा और उतने ही अच्छे तुम सीए कहलाओगे कि हाँ इस बच्चे को या इस सीए को पूरी अच्छी नॉलेज है, इन डेप्थ नॉलेज है हर चीज़ के बारे में। तो वही बात करने में आया हूँ। तो उसी के लिए मैं आपको बताऊंगा कि अकाउंटिंग क्या है, ये तो मैं तुम्हें बता ही दूंगा, और ये तो तुम बुक से पढ़ के ही पता लगा सकते हो दोस्त कि अकाउंटिंग क्या है। इंग्लिश की हिंदी तो बनानी आती ही होगी, वो तो तुम ट्रांसलेट भी कर लोगे, लेकिन अकाउंटिंग क्यों है, जब ये टीचर तुम्हें अगर बता रहा है तो समझ जाओ कि ये तुम्हारे भले की बात है। बहुत से टीचर हैं जो सिर्फ यही बताएंगे कि हाँ चलो ये अकाउंटिंग है, आगे बढ़ते हैं, बट अगर तुमने ये सीख लिया उस सब्जेक्ट का या उस टॉपिक का रीज़न क्या है, हमें पढ़ाया क्यों जा रहा है, ये आया ही क्यों है संसार में, तब है बात, तब कहलाओगे तुम अल्टीमेट सीए, तगड़े सीए, कि तुम्हें रीजनिंग पता है। बहुत से सीए भी ऐसे बन जाते हैं जिनको रीजनिंग नहीं पता होती, फिर वो लाइफ के धक्के खाते हैं। धक्के इन द सेंस कि चलो एक लेवल तक तो पहुंच जाते हैं, बट एक अच्छा पैकेज या एक अच्छा इनकम सोर्स उतना नहीं होता जितना एक टॉप क्लास के सीए का होना चाहिए। पचास साठ सत्तर हज़ार तो कमा लेंगे, लेकिन उस एक लाख को दस लाख तक कैसे लेके जाएं, क्योंकि उनके पास वो रीजनिंग नहीं है, अपनी नॉलेज को सपोर्ट करने के लिए उनके पास रीजनिंग नहीं है। तो लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम्हारा ऐसा कुछ हो, तुम भी रीजनिंग दो और एक लाख को अपने दस लाख और पचास लाख तक लेके फ्यूचर में। तो आओ आओ देखें वाई वाई अकाउंटिंग क्यों। तो सोचो और ये बताओ, ये अकाउंटिंग क्या आज पहली बार देखने को मिल रही है? पहली बार की कि पिछले कुछ सालों में ही, पिछले दस साल या बीस साल या पच्चीस साल से ये अकाउंटिंग है। अगर तुम्हें बताया जाए तो ये अकाउंटिंग अप्रॉक्स छह हजार साल से भी ज्यादा पुरानी। तो इसका मतलब जो आदिवासी लोग या जो पुराने जो लोग आदि मानव के काल के लोग रहते थे वो भी अकाउंटिंग करते थे। और जो महाराजा अकबर वगैरह रह के गए हमारे देश में, वो जो साम्राज्य आए थे, क्या वो भी अकाउंटिंग करते थे? इस अगर मैंने बोला है छह हजार वर्ष पूर्व, तो कहीं ना कहीं ये बात तो सत्य हो गई कि जो हमसे पहले लोग इस संसार में आके चले गए, हमारे देश पर राज करके गए, हमारे उससे भी पहले जो बाबर अकबर लोग आकर रह गए, और उससे ही पहले जो आदि मानव काल, जो देश क्या पूरी दुनिया की अगर बात कर लें, जहाँ पर भी ये पहले इतना स्ट्रक्चर नहीं था, वो सब भी क्या अकाउंटिंग करते थे? जी हाँ, इसका आंसर है जी हाँ, वो सब भी अकाउंटिंग करते थे। अगर तुमने एक मूवी देखी होगी मोहनजोदाड़ो, तो वहाँ पर क्या होता था, उसमें भी मूवी में थोड़ा बहुत दिखाया गया कि क्या करते थे लोग वहाँ पे, जो राजा महाराजा लोग थे वो जनरली क्या करते हैं, कुछ सामान लेते थे एक दूसरे से और राजाओं को अर्पित करते थे एज अ टैक्स की फॉर्म में। बार्टर सिस्टम काइंड ऑफ चलता था वहाँ पर। चलता था कि नहीं चलता था? बिल्कुल चलता था। आ, कुछ सोने के टकसाल वाले सिक्के वगैरह ये सब भी दिखाया गया था उसके अंदर। और वहाँ पर ये भी हमें बताया गया था, या फिर अगर तुम उसको छोड़ भी दोगे, वैसे भी अगर जानोगे तो एक टाइम पे जब खुदाई की गई तो वहाँ से पता चला कि उसमें कुछ ऐसे सोर्सेज मिले हमें कि कुछ लेखा जोखा के सोर्सेज मिले कि हाँ ठीक है, कुछ लिखा गया है, कुछ रिकॉर्ड किया गया है अपनी लैंग्वेज में अपने तरीके से कुछ पुराने चीज़ों का। तो ये सब बातें हैं। और ये कब की बात है? फोर्टीन शताब्दी की बात है ये। 1494 के अप्रॉक्स की अगर मैं बात करूं, 1494 से 1496, ठीक है, ऐसा कुछ, जहां पर कह सकते हैं कि अकाउंटिंग एक तरीके से प्रचलन में आई। अब अकाउंटिंग आज हम जिस तरीके से देखते हैं कि P and L account, balance sheet, इस तरीके से, बट उस तरीके से नहीं थी। वो अपने तरीके से लिखते होंगे, है ना, दीवारों पे लिखते होंगे, या उनके पास जो जो कागजात होते थे उन उस समय के बड़े बड़े से पेपर होते थे उस पर लिखते होंगे। और आदि मानव के ज़माने में तो हो सकता है वो अपने जहाँ भी रहते होंगे वहीं पे अपनी लैंग्वेज में लिखते होंगे, जैसे भी लिखते होंगे। तो अकाउंटिंग उतनी पुरानी है। इसीलिए इसी दौरान जब एक महापुरुष का जन्म हुआ इस काल के समय, और जब वो इतने बड़े हुए कि उन्होंने इसके बारे में खोजबीन करी, तो वो बने फादर ऑफ मॉडर्न अकाउंटिंग। ठीक है, कौन है father of accounting? Luca di Luca di Pacioli, है ना। ये वो इंसान था जिसने अकाउंटिंग की एक तरीके से खोज करी, से बोला जाता है फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स, हाँ sorry father of modern accounting. ठीक है, अब क्या होता है, इसके पीछे ये कहानियां भी बहुत घूमती हैं कि ये लूका जो पैसियोली था, इसने अपने गुरु को मार करके उनकी जगह हत्या ली थी। अकाउंटिंग की खोज इसके गुरु ने करी थी और इसने उन्हें मार करके अपनी जगह हत्या ली थी। ऐसी कुछ कहानियां मार्केट में हैं। अब ये सच है या झूठ, इसका कोई प्रमाण नहीं है, तो हम इसे ही मानते हैं, यही है father of modern sorry father of accounting. अब इकोनॉमिक्स इसलिए निकल रहा है क्योंकि इकोनॉमिक्स भी मुझे ही पढ़ाना है, मैं ही पढ़ाता हूँ इकोनॉमिक्स भी, तो दोनों सब्जेक्ट मेरे साथ ही हैं, इसीलिए। और वहाँ पे फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स बहुत बार बोला जाता है कि एडम स्मिथ, एडम स्मिथ, यहाँ तो बस एक बार बोल दिया है, इसका कोई वैसा कोई रोल नहीं है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, बट पता होना ज़रूरी है क्योंकि हम क्या पढ़ रहे हैं, फाउंडेशन। तो फाउंडेशन में जितना अच्छा पढ़ो तुम्हारा कोर स्ट्रॉन्ग होगा, उतना ही अच्छी तुम्हारी सीए की बिल्डिंग बनेगी आगे। ठीक है, तो ये बात हो गई। चलो जी, अब आगे बढ़ते हैं कि अकाउंटिंग क्यों कर रहे थे हम लोग नॉर्मली। हाँ, अब देखो अकाउंटिंग क्यों करनी है, सोच के देखो। आज मोदी जी आते हैं तुम्हारे पास, मोदी जी आते हैं आपके पास और वो कहते हैं, ए दोस्त, मैं तुम्हें एक काम सौंपना चाहता हूं। तुम्हें क्या करना है, इस तुम्हारे एरिया में, तुम्हारे जोन में जितने भी हाउस होल्ड हैं, जो लोग बिजनेस कर रहे हैं, तुम मुझे ये बताओ कि उनका प्रॉफिट कितना है, वो कितना खर्चा, कितनी इनकम करते हैं, मुझे वो पता करके दो। ये करने के लिए तुम्हारे पास चार दिन का समय है। तुमने कहा ठीक है, मैं कर लूँगा। बिल्कुल, तुमने ये कारोबार अपने कंधों पर उठा लिया। चल पड़े अगले दिन से। तुम पहुंचे अपने पड़ोस में पहले तो कि वहां पहुंचे, तुमने देखा कि बताओ तुम बिजनेस करते हो, कितनी खर्ची, कितने इनकम, सारा लेखा जोखा मेरे सामने लाओ, मैं देखना चाहता हूं कितने खर्चे, कितनी इनकम तुमने करी और अल्टीमेटली क्या इनकम, क्या लॉस तुमने कमाया। उसने लाके रख दिया तुम्हारे सामने पूरी एक डायरी, डायरी रख दी। क्योंकि घरों में क्या होता है जो नॉर्मल होता है हमारे यहाँ पे, आप लोगों के यहाँ भी देखा होगा कि कुछ हिसाब किताब रखते हैं ना अलग अलग तरीके से। कभी कभी क्या होता है, कैलेंडर पर ही मार्किंग हो जाती है कि दूध वाले के इतने पैसे, सब्जी वाले के इतने पैसे, आज इतना खर्चा किया, कैलेंडर पर ही कुछ मार्किंग कर देते हैं। कभी कभी क्या होता है, कभी डायरी मेंटेन करके रखते हैं, कोई कॉपी मेंटेन करके रखते हैं, जिसकी रजिस्टर मेंटेन करके रखते हैं, वहाँ पर सब लिखा होता है कि ये करा है, ये करा है, ये करा है। कोई डायरी में लिख रहा है, कोई कैलेंडर पे लिख रहा है, कोई रजिस्टर में लिख रहा है, या कोई अपने तरीके से कुछ और वे में वे में लिख रहा है। सबका अलग अलग वे है यहाँ पर। तो तुम्हें अगर काम मिला है और तुम जब एक पड़ोस में गए तो वहाँ तुमने देखा और उसकी अकाउंटिंग या उसने जो भी लेखा जोखा बनाया है उसको समझते समझते तुम्हें डेढ़ दो घंटे लग गए। तो एक घर को करने में तुम्हें डेढ़ दो घंटे का समय लगा, पहली बात तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर तुम दूसरे घर पहुंचे, इसने डायरी बनाई थी, उसने कैलेंडर में लिखा होता, वो सारा कैलेंडर उठा के ले आया तुम्हारे सामने, लो भाई पिछले साल का कैलेंडर, इसमें देखो मैंने ऐसे ऐसे लिखा हुआ। फिर तुमने उसको समझने की कोशिश करी, वहां तुम्हें डेढ़ दो घंटे लग गए, ये दिक्कत हुई वहां पे। तो चार घंटे में तुम दो घर कर पाए। इसी प्रकार से आगे बढ़े, उन्होंने अपने तरीके से कहीं और लिखा है, कहीं पे कुछ पर्चियों में लिखा है, कहीं पे किस तरीके से लिखा है, तो वो तुम जान रहे हो, धीरे धीरे समझ लो सबके तरीके की अकाउंटिंग, हर घर में अलग अलग तरीके की अकाउंटिंग हो रखी है। हाँ जी हो। अब वो तुम देखते देखते तुमने आठ घंटे तुम्हारे दिन के खत्म हो गए। अब आठ घंटे में मान लो आठ से दस घंटे में तुम एक दिन के अंदर तुम्हारा जो वर्क वर्किंग टाइम था, तुमने उसमें सिर्फ पाँच से छः घर ही कंप्लीट कर पाए। और मानो तुम्हारे जोन में कितने घर होंगे, या अरे सर एक एक मोहल्ले में दो सौ दो सौ घर हैं, पूरे जोन में कितने होंगे, है ना। तो मानो अगर तुम्हारे पूरे जोन में भी क्या है, पूरे पाँच सौ घर भी अगर हैं, और इस हिसाब से अगर चलोगे तो चार दिन में कितना ही कंप्लीट कर पाओगे अपना टास्क। सोच के देखो, एक दिन में पांच हो रहे हैं और चार दिन में कितने, बीस, हायर साइड पे पचास पकड़ लो जाओ, तुम तो सौ भी नहीं कर पाओगे। मोदी जी खुश होंगे या नाराज होंगे तुमसे, बताओ, तुमने काम अधूरा छोड़ दिया।
है या ना? बिल्कुल। तो सर क्या किया जाए? तो इसी के लिए हमारे पास एक बॉडी है इंडिया में, इसे प्यार से क्या कहते हैं, तुम्हारी प्रिय ICAI, जो कि क्या है, अकाउंटिंग बॉडी है इंडिया की, जो अकाउंटिंग करने के तरीके बताती है कि कैसे अकाउंटिंग करनी चाहिए, कैसे हमें लेजर मेंटेन करना है, कैसे रिकॉर्डिंग करनी है, कैसे बैलेंस शीट, कैसे पी एंड एल बनाना है, कैसे कैश फ्लो बनाना है। वो कौन बताता है, वो पैटर्न, वो स्टैंडर्ड किसने सेट किया? वो स्टैंडर्ड सेट किया ICAI ने आपके। हाँ सर। तो अब सोच के देखो एक बार, अगर ICAI ने स्टैंडर्ड सेट कर दिया और ICAI ने बता दिया कि बिजनेस को इस तरीके से टी शेप में अपनी बैलेंस शीट बनानी है या शेड्यूल 3 के हिसाब से वर्टिकल बैलेंस शीट बनानी है, वर्टिकल पी एंड एल बनाना है, तो अब तुम्हारे पास काम कितना आसान हो जाएगा। तुम्हें नहीं समझनी किसी और की अकाउंटिंग, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें बस ये समझना है कि अकाउंटिंग होती कैसे, वही तुम्हें पढ़ाया जा रहा है आज से। तो अगर तुम यही समझ गए तो तुम्हें हर घर घर की अकाउंटिंग नहीं सीखनी, हर घर घर का तरीका नहीं सीखना, तुम्हें बस ये सीखना है कि होती कैसे। और तुम एक बार समझ गए तो बस तुम जाओगे उनके दरवाजे पे और उनसे कहोगे बताओ जी, निकालो अपना पी एंड एल अकाउंट, निकालो अपनी बैलेंस शीट, निकालो अपना कैश फ्लो, मैं देखना चाहता हूँ कितनी इनकम है, कितने खर्चे हैं। उन्होंने निकाल के रख दिया तुम्हारे सामने पी एंड एल अकाउंट और तुमने पल भर में पता लगा लिया। सोच के देखो कितनी अच्छी बात। इस तरीके से अगर काम होगा, सबकी स्टैंडर्ड सेम होगा अकाउंटिंग करने का, सबका पैटर्न सेम होगा, ICAI बता देगा कि हाँ किस लेवल की कंपनी को किस तरीके से अकाउंटिंग करनी है, किस लेवल के बिजनेस को कैसे अकाउंटिंग करनी है, क्योंकि कंपनी का अकाउंटिंग का तरीका अलग है, यानी उनकी बैलेंस शीट पी एंड एल अलग फॉर्मेट की होती है। और वहीं अगर बात करें जो नॉर्मल सोल प्रोप्राइटर या तुम्हारे पार्टनरशिप होते हैं उनके लिए बैलेंस शीट का फॉर्मेट अलग है, टी शेप है। हाँ जी बिल्कुल। तो अगर वो बता देंगे कि हाँ जी सोल वालों को ऐसे अकाउंटिंग करनी है और कंपनी वालों को ऐसे अकाउंटिंग करनी है, तो सब क्या हो जाएंगे, बाइफर्केट हो जाएंगे, पूरा क्या हो जाएगा, फिल्ट्रेशन हो जाएगी। और तुम्हें सब सीखना है और तुम एक बार सीख जाओगे तो तुम्हें घर घर जा करके उनके पास बैठ के उनके 2 घंटे लगा के उनके अकाउंटिंग सीखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, नहीं पड़ेगी ना। अब हुआ क्या, तो वही हुआ जिसका होना तय था। ICAI ने कह दिया अब तुम्हें ऐसे अकाउंटिंग करनी है, अब तुम सीख चुके हो अगर अकाउंटिंग पूरी, तो जाओ तुम पल भर में सारे जल्दी से जल्दी बहुत से घरों को कंप्लीट कर सकते हो। तो अब तुम्हारा टास्क बड़े प्यार से कंप्लीट हो। तो सबसे पहले तो ICAI बॉडी है जो क्या करती है, अकाउंटिंग का तरीका बनाती है, स्टैंडर्ड सेट करती है, जिसे क्या कहते हैं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, जो हमें पढ़ना है इसी चैप्टर 1 में पढ़ना है, आगे पढ़ेंगे यूनिट नंबर 3 में, ठीक है। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हमें सीखने हैं। तुमने बचपन में हो सकता है नाम सुना हो, इलेवंथ क्लास में चैप्टर नंबर 3 हुआ करता था वहाँ पर, जहाँ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ते, गोइंग कंसर्न, तुम्हारा materiality concept, matching concept, revenue recognition, consistency, सबसे इंपॉर्टेंट प्रूडेंस, कंजर्वेटिज्म, ये सब वहाँ पर पढ़ते थे। तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही तो है मेरे, ये आईसीएआई ने बताया। समझ आया पहले कि अकाउंटिंग करनी क्यों है? क्योंकि अकाउंटिंग अगर सेम नहीं होगी लोगों की तो दिक्कत आएगी बिजनेसमैन को, और सबसे ज्यादा दिक्कत तो मोदी जी को आएगी, सरकार को आएगी टैक्स लेने के लिए। वो टैक्स लेने के लिए दिक्कत में पड़ जाएंगे, उन्हें समझ ही नहीं आएगा कौन कैसे अकाउंटिंग कर रहा है, किसको कितना प्रॉफिट हो रहा है, किसको कितना लॉस हो रहा है। और ये तो रही बात घर घर की, सोच के देखो मेरे दोस्त, अगर ये पैटर्न नहीं होगा, ये स्टैंडर्ड सेट नहीं होगा, तुम्हारे घरों की ट्रांजेक्शन इतनी हो जाती है तो बड़े बड़े बिजनेस, रिलायंस, टाटा, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट जैसे बिजनेस के बारे में तो क्या ही कहना, जहां पे एक एक दिन में हजारों हजारों ट्रांजेक्शन हो जाती है। फिर क्या होगा वहां पर, वहां पे कैसे सीखेंगे, वहां पे कैसे समझेंगे? वहां अगर बैठ गए अंबानी के साथ तो वो तो तुम्हें सालों साल बिठाए रखेगा अपने पास, सीख ही नहीं पाओगे। उनका तरीका अलग है, टाटा जी का तरीका अलग है, वहां जाके सीखोगे, वहां जाके सीखोगे, भटकते रह जाओगे, पूरा जीवन इसी में खत्म हो जाएगा। हैं, ऐसे करोगे क्या? ऐसा नहीं होने देंगे। मोदी जी ने बोला ऐसा नहीं होने देंगे देशवासियों, आपके साथ, आपके साथ हम खड़े हैं और आपके लिए क्या करेंगे, एक स्टैंडर्ड बनवाएंगे। और उन्होंने आईसीआई से क्या करके स्टैंडर्ड बनवा दिया। हालांकि स्टैंडर्ड पहले ही बन गए थे, मोदी जी बाद में आए हैं देश में, ठीक है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पहले ही तय हो चुके थे। तो हम जो समझाने के लिए मैंने बोल दिया अभी की सरकार है उसके अकॉर्डिंग, ठीक। तो चलो, तो स्टैंडर्ड पर चल गया, मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना दिए गए, वहाँ पर हमने सीखा और हम पता चले कि अकाउंटिंग करनी क्या। और सबसे बड़ा रीज़न क्या रहा कि अकाउंटिंग सेम होनी चाहिए, क्योंकि हमें टैक्स वसूलना है, हमें लोगों के पी एंड एल को जज करना है, हमें लोगों के फाइनेंशियल समझने हैं, अलग अलग यूजर्स को। अभी यूजर्स कौन होते हैं ये अभी आगे बढ़ेंगे टॉपिक के अंदर, वहां देखने को मिलेगा। समझ आया अकाउंटिंग करनी क्यों है, रीजन क्या है इसके पीछे। और अगर तुम नहीं लिखोगे अकाउंटिंग को, अगर तुम जो ट्रांजैक्शन को नहीं लिखोगे तो सोच के देखो मेरे दोस्त, जैसे रिलायंस जैसे घर बात करें, अगर रिलायंस कंपनी की अगर बात करें, वो सिर्फ बिजनेस करे ही जा रहे हैं, करे ही जा रहे हैं और करे ही जा रहे हैं, कुछ रिकॉर्ड नहीं कर रहे हैं, वो सिम बना के बेचे ही जा रहे हैं, बेचे ही जा रहे हैं, बेचे ही जा रहे हैं। तुम अगर मानो उस सिम के डीलर हो, मैं मानूं अगर एक सिम का डीलर हूं, अंबानी ने मुझे भी कुछ सिम दी है, तुम्हें भी कुछ सिम दी है, वो हर महीने हम हम लोगों को हज़ार हज़ार सिम देते हैं, लाखों लाखों सिम देते हैं आगे बेचने के लिए। हम जाते हैं सिम लेकर के और उनको बेच के आते हैं, फिर अगले महीने फिर हमें हज़ार सिम मिल जाती है, हम जाते हैं उन्हें बेच करके आते हैं। कोई हिसाब किताब मेंटेन ही नहीं हो रहा है इस जीवन में, ना वो मेंटेन कर रहा है ना हम मेंटेन कर रहे हैं। अब छः महीने बाद अंबानी जी को आया होश कि लाओ पैसा तो वसूले इनसे। वो आए हमारे पास, बोलो जी कितना तुमने सिम बेच दी है, लाओ पैसा। हमने कहा कैसा पैसा, कोई हिसाब किताब ही नहीं है। हमें लगा कि आप रिकॉर्ड कर रहे हैं, उन्होंने कहा हमें लगा कि आप रिकॉर्ड कर रहे हैं। अब बताओ, किसी को पता ही नहीं है कितनी सिम बिक गई है मार्केट के अंदर, कितना पैसा आया, हमने कितना कमाया, हमारे पास पैसा आया हमने उड़ा दिया, हमने कुछ रखा, कुछ खा लिया, कुछ हमने घर में लगा दिया। अंबानी जी वेट करते रह गए कि यहाँ से सिम बिकेगी तो पैसा आएगा। क्या वो डेली करेंगे ऐसे? और क्या हम दो ही डीलर हैं उनके बिजनेस के? उनके तो अनेकों बिजनेस हैं, अनेकों ऐसे डीलरशिप उनकी बटी होगी, तो क्या दिक्कत होगी अगर सब कुछ लिखा नहीं जाएगा तो? कुछ होश नहीं रहेगा, कुछ खबर नहीं रहेगी, सब मदहोश हो जाएंगे दोस्त। इसीलिए अकाउंटिंग करना जरूरी है। और जो हम रिकॉर्ड करने जा रहे हैं इसे ही कहते हैं पहली बात तो सिंपल बेसिक अकाउंटिंग। अकाउंटिंग का और इन डेप्थ मीनिंग अभी समझेंगे, लेकिन अभी प्यारे शब्दों में समझ लो, बिल्कुल छोटी भाषा में, बिल्कुल एकदम बेसिक लेवल पे चीज़ों का रिकॉर्ड करना पहला स्टेप है अकाउंटिंग का। समझ आया करना क्यों है?
बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर सर। अब चलते हैं अकाउंटिंग क्या है, चले आगे। अकाउंटिंग क्या है, यहाँ मैंने तुम्हारे लिए मस्त सी डेफिनेशन लिख के रखी हुई है ऑलरेडी, जो हमारी आईसीआई स्टडी मैट में है। ये डेफिनेशन कहाँ से आई है? ये डेफिनेशन आई है तुम्हारी ए आई सी पी ए से। ए आई सी पी ए से। इसी ए आई सी पी ए कौन है दोस्त? आओ तुम्हें बता। A I A I C P A American Institute of Certified Public Accountant. क्योंकि हमें पता है हम अपना दिमाग ज़्यादा क्यों व्यर्थ करें जब संसार में सब कुछ ऑलरेडी हो ही रखा है। हम क्यों अलग से अपने स्टैंडर्ड बनाएं, अलग से डेफिनेशन बनाएं जब अंग्रेजों ने हमारे लिए सब कुछ करके ही रखा है। हम तो लेते हैं उनका सामान ऐसे और ऐसे अपने एक्ट में लगा दिया, बस अपने देश के हिसाब से जो चीज़ें ज़रूरी हैं वो कहीं कहीं मॉडिफाई कर दिया। क्या दिक्कत है जब सब बना बनाया है तो बना बनाया उठाओ और लगाओ और बस अपने देश के हिसाब से चीज़ों को मॉडिफाई कर दो और बन गया हमारे देश का कानून। हमारे यहाँ पर जितने भी कानून हैं वो ऐसे ही तो बने हैं। नॉर्मली मोस्ट ऑफ द कानून ऐसे ही हैं कि हमने देखा अंग्रेजों तुमने तुम्हारे यहाँ पर क्या हो रहा है, अच्छा तुमने ये कर रहे हो, चलो हमारे यहाँ भी कानून की ज़रूरत है, सेम कानून की ज़रूरत है, तुमने बना रखा है ना अपने देश के हिसाब से, लाओ हम भी यही कर देते हैं। और अकाउंटिंग में तो खास तौर पे हमने उन्हीं को अपनाया है। क्यों? उसके पीछे भी रीज़न है, क्योंकि देखो बात सत्य है कि जो फॉरेन कंट्रीज़ की अकाउंटिंग है या फॉरेन कंट्रीज़ के जो चीज़ें हैं वो वर्ल्ड वाइड लेवल पे एक्सेप्टेड हैं अच्छे से, वो एक स्टैंडर्ड लेवल को फॉर्म करती हैं, उनको उनको लेकर के चलती हैं। अगर हम अपनी अकाउंटिंग कर लेंगे तो हमें उसको लेवल पे ले जाने के लिए बड़ा मेहनत करनी पड़ेगी और बहुत लंबा समय का वेट करना पड़ेगा और उनके उनसे कम्पीट करने के लिए हमें एक बहुत लंबा वेट करना पड़ेगा। तो क्यों ना हम भी ऐसा ही करें, जो स्टैंडर्ड मार्केट में चल रहा है उसी को अपना लेते हैं ना, उसमें गलत ही क्या है। जब अंग्रेजों ने करके ही रखा है तो हम अपना फॉर्मेट क्यों लेकर के आए? उन्होंने कर रखा है अपने देश के हिसाब से, हम अपने देश के हिसाब से जहाँ मॉडिफाई की जरूरत है वहाँ मॉडिफाई कर लेंगे और बना देंगे अपने देश का स्टैंडर्ड। तो हमने वही करा, तो हमने वही करा। जो अंग्रेजों के स्टैंडर्ड थे वो हमने लिए और जहाँ जहाँ पे ज़रूरत थी अपने देश के अकॉर्डिंग वहाँ हमने मॉडिफिकेशन करके अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बना दिए, अपनी डेफिनेशन बना दी। ये डेफिनेशन ए आई सी पी ए की है, हमने अपने यहाँ पे सेम डेफिनेशन। ठीक है, पहली बात तो ये और समझ आ गया, समझ आया इतना ही बताओ। सबसे अभी तक हमने जो सीखा, हमने देखा कि करनी क्यों है हमें अकाउंटिंग, करनी क्यों है पहली बात तो, ठीक है, समझ आप करनी क्यों है, पढ़नी क्यों है, रीजनिंग इसके पीछे। अब आते हैं अकाउंटिंग क्या है, what is the meaning of accounting. अब सच सच बताना मेरे दोस्त, जिन्होंने बचपन में अकाउंटिंग पढ़ी है, क्या वो ये दावे से कह सकते हैं कि उन्हें अकाउंटिंग की डेफिनेशन याद है? बताओ जरा, क्या याद है? हाँ सर याद है ना, थोड़ी थोड़ी याद है, थोड़ी थोड़ी याद नहीं है। आ, सर मुझे तो बिल्कुल भी याद नहीं है। Sir accounting is the art of पता नहीं, इसको इतनी याद है। तो तुम अलग अलग लेवल के बच्चे हो तो सबको कुछ कुछ डेफिनेशन याद है, किसी को कुछ भी याद नहीं है डेफिनेशन, क्योंकि मेरा मानना है कि डेफिनेशन तो आपको याद नहीं ही होगी बहुत से बच्चों को। जिसको याद होगी बहुत बढ़िया, जिसको नहीं होगी उसको उससे भी ज़्यादा बढ़िया, क्योंकि उसको अभी याद होने वाली है अगले दस मिनट के बाद।
और डेफिनेशन ऐसी याद होगी कि कोई रात को साढ़े तीन बजे उठा के भी पूछेगा कि अकाउंटिंग क्या है, तो पट पट करके आंसर निकलेगा जुबान से। बोलो जुबान कैसे बोल दिया, चलो ठीक है, आ जाओ। अब देखो तो अकाउंटिंग क्या है, मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और उसका जवाब तुम्हें देना है। तुम वो जवाब देना, अकाउंटिंग की डेफिनेशन खुद ब खुद बनने लगेगी। सबसे पहला क्वेश्चन का जवाब क्या होगा, अकाउंटिंग क्या है, what is the meaning of accounting. तो सिंपल प्यारी भाषा में कहो अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग एक आर्ट है। अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग एक आर्ट है। अकाउंटिंग आर्ट है, अकाउंटिंग आर्ट है। तो क्या बोला मैंने, अकाउंटिंग क्यों है वो हम पढ़ चुके, वो हम समझ चुके। अब मैं पूछ रहा हूं अकाउंटिंग क्या है, तो अकाउंटिंग बताओ क्या है, अकाउंटिंग एक आर्ट है। इतना ही, इतना ही, इतना आगे नहीं, आगे नहीं, आगे नहीं। हाँ, अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग एक आर्ट है। ठीक है सर। अब यहां मुझे बताओ आर्ट का मीनिंग क्या है दोस्त, आर्ट का मतलब क्या है सर? आर्ट का मतलब कला। वो तो ठीक है, वो तो उसका हिंदी का इंग्लिश मीनिंग हो गया, इंग्लिश का हिंदी मीनिंग हो गया। आर्ट माने कला, कला माने आर्ट। लेकिन दोस्त कला माने क्या होता है, कला का मीनिंग क्या होता है, बताओ बताओ। कला बोले तो, कला बोले तो आ, कला बोले तो पेंटिंग, नृत्य, ये सब कला, कलाकार, कलाकार मैं कल को आकार दूं, वही वाला कलाकार, ठीक है, कला, वो वाली कला। तो सर ये तो वो तो रैप हो गई है तो। हाँ दोस्त, तो क्या बात है, ये भी तो एक कला है। तो आर्ट का मीनिंग सिंपल शब्दों में होता है कि तुम्हारे पास कोई नॉलेज, किसी स्किल का भंडार जो तुम परफॉर्म करते हो। अब देखो कितने तरीके की आर्ट हो सकती है, आर्ट फॉर्म क्या क्या है। सिंगिंग एक आर्ट है, जिसको डांस आता है डांस उसके लिए आर्ट है। Teaching is also an art, skill लगती है, नॉलेज लगती है, प्रैक्टिकली अप्लाई करनी पड़ती है सब चीजें, तो ये आर्ट है, है ना जी। Singing, dancing, art, painting is also an art, apply कर रहे हो ना नॉलेज को, तो आर्ट है। तो अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग भी एक आर्ट। सर अकाउंटिंग आर्ट है, और किस चीज की आर्ट आर्ट है? अकाउंटिंग आर्ट है किसकी? देखो अगला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन क्या है, अकाउंटिंग क्या है। जब कोई पूछे अकाउंटिंग क्या है तो उससे कहना आर्ट है। तो उससे रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन क्या आएगा जुबान पे तुरंत, किस चीज की आर्ट है भाई, किस चीज की आर्ट है, क्या है इस आर्ट के अंदर? हाँ जी, तो अकाउंटिंग के अंदर हम क्या कार्यक्रम करते हैं, रिकॉर्डिंग करते हैं, क्लासिफाइंग करते हैं और समराइजिंग। अकाउंटिंग क्या है, आर्ट। किस चीज की? रिकॉर्डिंग, क्लासिफाई। सर अब रिकॉर्डिंग का मीनिंग क्या होता है? रिकॉर्डिंग का मीनिंग तो बच्चों बिल्कुल सिंपल है, जो तुम समझते हो वही होता है। रिकॉर्डिंग का मीनिंग क्या होता है? रिकॉर्डिंग माने चीजों को रिकॉर्ड कर लेना, और क्या एक अलग मतलब होगा इसका ना, लिख लेना, रिकॉर्ड करना चीजों को जिससे हम भूले ना, रिकॉर्ड कर लेना, सिंपल। देखो इतने सारे तुम्हारे फोन में अलग अलग प्रकार के लोगों के नंबर हैं, क्या तुम्हें वो सारे नंबर याद हैं?
नहीं। तुमने क्या कर रखा है, सबको सेव कर रखा है, तो वो भी क्या है, रिकॉर्ड कर रखा है। तुमने सारे नंबर को रिकॉर्ड कर रखा है, इसको तुम भूलो ना। जिस सबसे, जिससे जब बात करनी है, जिसको जब टाइम दे रखा है तब उससे बात करो। क्यों कभी कभी हो जाता है ना, अगर रिकॉर्ड नहीं होगा तो किसी और का नंबर कहीं और लग गया, किसी और से कुछ और बात हो गई, तो ये कंफ्यूजन ना फैले इसलिए क्या करते हैं, रिकॉर्डिंग करते हैं। रिकॉर्ड मतलब लिख लेना, लेखा जोखा बना लेना, ठीक है सर। रिकॉर्डिंग मतलब सिंपल रिकॉर्डिंग, लिख लेना, लिख दो सर, लिख लेना को लिख दो, हाँ जी लिखो, लिख लेना, ठीक है, बस लिखना, ठीक है। आगे तीन चीज़ की आर्ट ना, रिकॉर्डिंग, फिर अगला क्या, क्लासीफाइंग। क्लासीफाइंग, क्लासीफाइंग का मीनिंग क्या होता है कि चीज़ों का वर्गीकरण कर देना। शुद्ध हिंदी में क्लासीफाई को क्या बोलते हैं, वर्गीकरण कर देना, क्लासीफाइंग कर देना। अब क्लासीफाई का मीनिंग देखो, जो सेम नेचर की चीजें हैं उनको सेम क्लासीफाई कर देना। सर समझ नहीं आया, अभी समझ आएगा। चलो शॉपिंग पे चलते हैं, चलो शॉपिंग पे आ जाओ, आ जाओ शॉपिंग। तो ये तुमने अपनी गाड़ी उठाई, कैसी गाड़ी बन रही है, चलो जैसी भी गाड़ी बन रही है बना लो, ठीक है। अरे बढ़िया गाड़ी बन गई है तो, आओ ये हो तुम, ये हुए हो मेरे हाथ, ये रहा स्टीयरिंग व्हील, ये है तुम्हारी रोल्स रॉयस, ठीक है, ये तुम्हारी रोल्स रॉयस, बहुत ही बढ़िया। अब तुम इस गाड़ी को लेकर के चल दिए शॉपिंग पे। अब तुम पहुंचे शॉपिंग पे, बढ़िया मस्त किसी जगह पे, ठीक, खिड़की बना लो चलो गाड़ी के लो, शॉपिंग पे पहुंच गए। अब शॉपिंग पे जब पहुंचे तुमने बहुत सारे सामान खरीदे, और जाते जाते तुम्हारी मम्मी ने भी कहा कि बेटा जा रहा है बाहर तो कुछ सामान घर के लिए भी लेता आइयो, घर में टमाटर खत्म हो गए हैं, धनिया खत्म हो गया है, जाते जाते मार्केट से उठा लाइयो। ठीक है मम्मी जा रहा हूं तो ये काम भी कर दूंगा। तुम पहुंचे मार्केट में, तुमने क्या करा, तुमने अपने लिए शूज खरीदे, तुमने चार जोड़ी शूज खरीदे और गाड़ी की डिग्गी में पटक दिए उठा करके सीधा, कोई दिक्कत? नो दिक्कत। तुमने टी शर्ट्स खरीदी, तुमने टी शर्ट ली और उठा के डिग्गी में पटक दी उठा करके सीधा, कोई दिक्कत नहीं। तुम्हें याद आया मम्मी ने बोलता टमाटर लेके जाइयो, तुमने टमाटोज लिए और उठा के डिग्गी में पटक दिए, क्या दिक्कत? कोई दिक्कत? नो। ठीक है। और क्या लिया तुमने? और तुमने वॉचेस ली अपने लिए, वो तुमने उठाई और डिग्गी में पटक दी, रख दी, मतलब रख दी इन द सेंस. तो तुमने जैसे जैसे बहुत सारे सामान लिए और उठा के रख दिए डिग्गी। अब तुम घर पहुंचे, तुमने घर पहुंच के डिग्गी में सामान, सामान निकाला और ऐसे रख दिया उठा कर। अब बताओ कौन सा सामान कहाँ रखोगे? सबसे पहले बताओ ये शूज जो है वो कहाँ रखोगे उठा करके?
ये शूज जो है कहाँ रखोगे? सर शूज वहीं रखेंगे ना जहाँ रखे जाते हैं, वहीं तो रखोगे जहाँ सबके शूज रखे होंगे। शूज की अलमीरा होगी वहां रखोगे, ठीक है, वहां रखोगे। ऐसा थोड़ी है शूज उठाए और फ्रिज में जाकर के रख दिए, वहां अच्छे लगेंगे क्या? वहां पे शूज रखने की जगह है? रख के देखना, ठंडे ठंडे शूज ही पड़ेंगे दिमाग पे तुम्हारे, है ना, वही मम्मी मारेंगी पटक पटक के, तो गलत बात हो जाएगी, ये बात है। अब बताओ ये टमाटर लेकर के आए हो, इसे कहाँ रखोगे? सर इसको यहाँ पे सारे टमाटर रखे हैं, सब्जी की बकेट में रखेंगे, वहाँ वेजिटेबल बकेट में वहाँ रखना चाहिए, ये तो बिल्कुल वहीं रखोगे ना। तो जहाँ पे सारी वेजिटेबल्स हैं वहाँ रखोगे, वेजिटेबल्स की बकेट में, फ्रिज में रख दोगे ऐसा, वेजिटेबल्स की बकेट में रख दी। ये तुमने जहाँ पे तुम्हारे जूते चप्पल होते हैं वहाँ रख दिए तुमने शूज अलमीरा में। टी शर्ट कहाँ रखोगे बताओ? टी शर्ट रखने की जगह कहाँ है? जो तुम्हारी वार्डरोब है उसमें रखोगे, उसमें रखोगे ना। ऐसा थोड़ी है कि जहाँ पे तुम्हारे वो पड़े हैं सारे सामान, जहाँ पे तुम्हारा क्या पड़ा है, जहाँ तुम्हारी सब्जियां पड़ी है वहां जाके तुमने रख दोगे। जहाँ पे कपड़े हैं वहीं तो रखोगे ना, कपड़ों के साथ तुम्हारी अलमीरा में, तुम्हारा जो तगड़ा सा वार्डरोब है उसके अंदर रखोगे। उसी प्रकार से तो यहाँ पे एक चीज कॉमन क्या देखने को मिल रही है, जो सेम नेचर का आइटम है और जहां जाना बिलोंग करता है उसको उसके साथ रख देना। है भाई, ये तो होता है। अब खुद सोचो, तुम CA Foundation वाले बच्चे एक साथ पढ़ रहे हो, अब ऐसा हो कि CA Foundation वाले बच्चों CA Final वाले बच्चे पढ़ाने लग जाएं, तो मिक्स एंड मैच हो जाएगा ना, इसमें एमबी वाले बच्चे भी घुसेड़ दिए जाएं, तो क्या हो गया, ये कचरा सा हो गया एक तरीके से। अब मुझे क्लासीफाई करना है, इसमें से फाउंडेशन वाले बच्चे कौन से हैं उनको एक साथ रखो एक क्लास के अंदर, उसमें से एमबी वाले बच्चे कौन से उनको अलग क्लास के अंदर रखो, उसमें से फिर कौन से बच्चे दूसरे वाले मेरे इंटर वाले उनको अलग रखो, फाइनल के अलग रखो। तो मैंने क्या करा, मैंने सबका ग्रुप बना लिया जो सेम जगह से बिलोंग करते हैं, जो सेम नेचर के हैं, उसको कहना ग्रुपिज्म कर देना। तो मैंने उनको ग्रुपिज्म बना करके जो जहां जाना डिजर्व करता है, जिस एरिया से डिजर्व करता है, जिस जगह से वो बिलोंग करता है, उसको वहां पे जाके उसके साथ रख दिया, ठीक है। तो वही कर देना। सेम हम अकाउंट में भी करते हैं, जो मेरी सेल्स की ट्रांजैक्शन होंगी वो सारी सेल वाले लेजर में जाएंगी, सेल वाले अकाउंट में जाएंगी। जो मेरी परचेज वाली है वो परचेज वाले अकाउंट में जानी चाहिए, या अगर मैंने रोहन से कुछ सामान खरीदा तो सारे रोहन का लेजर बनेगा, उसके लिए सब रोहन के अकाउंट में जाएगा। तो यानी जैसा आइटम जो वहाँ बिलोंग करता है वहाँ पहुँचाना क्या कहलाता है, क्लासीफाइंग कहलाता है। वेरी गुड। फिर अगला वर्ड क्या है, समराइजिंग। समराइज का मीनिंग जो नाम है वही इसका काम है, चीजों को क्या कर देना, समरी फॉर्म में कर देना, समराइज कर देना, कर दिया समराइज। समराइज का मीनिंग जैसे देखो अब बिजनेस में क्या होता है, ये रिलायंस जैसा बिजनेस है या टाटा ऐसा बिजनेस है, टाटा ने बहुत सारी गाड़ियां बेची, टाटा मोटर्स को पकड़ लेते हैं, एक उनका डिवीजन में उठा लिया टाटा मोटर्स। अब टाटा मोटर्स ने बहुत लोगों को कारें बेची इस साल, है ना। टाटा मोटर्स ने रोहन को गाड़ी बेची, सोहन को गाड़ी बेची, मीना को बेची, राधा को बेची, श्रेया को बेची, है ना, रोहित को बेची, मोहन को बेची, राजू को बेची, इन सबको गाड़ियां बेची अलग अलग। तो इन सबका जो लेजर रहा होगा वो अलग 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 रहा होगा।
लेकिन अब टाटा जी को ये नहीं चाहिए कि मुझे ये मत बताओ कि मैंने किसको कितनी कितनी गाड़ियां बेची। वो कह रहे हैं मुझे इतना बताओ दोस्त कि टोटल सेल कितनी हुई है, मुझे एक अमाउंट बताओ, क्लासीफाई समराइज करके टोटल सेल कितनी रही मेरी, मुझे क्लासीफाई अलग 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 करके नाम बताओ कि मैंने किसको कितनी गाड़ी बेची। तो एक शब्द में आंसर दो, टोटल सेल कितनी रही मेरी इस साल की। हो गया, हो गया, समराइज कर दिया, चीज़ों को शॉर्ट कर दिया। या उनके यहाँ पे इतने सारे एम्प्लॉयज़ काम करते हैं, सबको सैलरी दी है, सबको बोनस दिया है, तो अब वो तुमसे ये थोड़ी पूछना चाहेंगे फिलहाल तो कि मैंने इस राजू को कितनी सैलरी दी, राम को कितनी सैलरी दी मैंने, ये बताओ मेरे को। वो कहेंगे टोटल बता, टोटल सैलरी खर्चा कितना है, समराइज कर दिया, सैलरी एक्सपेंस को समराइज कर दिया, टोटल कर दिया, ठीक है। समराइज, समराइज कहाँ करते हैं? ट्रायल बैलेंस में करते हैं, ठीक है। अब बताता हूँ, अब दो क्वेश्चन का जवाब मेरे पास आ गया। अकाउंटिंग क्या है? अकाउंटिंग आर्ट है। किस चीज की आर्ट है? रिकॉर्डिंग, क्लासिफाई, समराइजिंग की, ठीक है। हाँ सर एक बात और बता दो चलते चलते अब कि रिकॉर्डिंग हम कहाँ करते हैं दोस्त? जो हमारा पहला स्टेप है इसके लिए हम क्या बनाना प्रेफर करते हैं? रिकॉर्डिंग के लिए हमारे पास बहुत सारी बुक्स होती हैं। चलो फिलहाल के लिए मैं क्या करता हूँ, जर्नल ही कर लेते हैं। रिकॉर्डिंग हम कहाँ करते हैं? जर्नल बुक में करते हैं रिकॉर्डिंग, ठीक है। जर्नल में क्या करते हैं, जिसे जर्नल एंट्री कहते हैं, बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री। पहली बार कहीं अगर एंट्री होती है तो कहाँ होती है दोस्त? जर्नल एंट्री में होती है। तो जर्नल एंट्री हमने रिकॉर्ड कर, ठीक है। फिर क्लासीफाई कहाँ करते हैं? क्लासीफाई कहाँ करते हैं हम? क्लासीफाई करते हैं लेजर्स के अंदर। क्लासीफाई कहाँ करते हैं? लेजर्स के अंदर क्लासीफाई करते हैं, ठीक है। लेजर बोले तो अकाउंट। समराइजिंग, समराइजिंग हम करते हैं ट्रायल बैलेंस के अंदर, समराइजिंग करते हैं ट्रायल बैलेंस के अंदर, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन, मुझे ये रिकॉर्डिंग, क्लासिफाई, समराइजिंग तो करनी है, लेकिन कैसे, कैसे? तो ये करनी है तुम्हें एक सिग्निफिकेंट मैनर में। सिग्निफिकेंट मैनर बोले तो सिस्टमैटिक तरीका, सिस्टमैटिक तरीका यानी सिग्निफिकेंट मैनर में, सिस्टमैटिक मैनर में, तरीके से, क्रमबद्ध मैनर में। सर क्रमबद्ध, क्रमबद्ध का मीनिंग होता है दोस्त, सिस्टमैटिक बोलते हो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। इसका मीनिंग अरे बहुत सिंपल सा है ना। देखो अब मुझे क्या रिकॉर्डिंग करनी है या लेजर बनाना है या समराइजिंग करना है, तो अगर मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, जर्नल एंट्री बना रहा हूँ, तो जो एंट्री जिस सीक्वेंस में हुई है मुझे उसे उसी सीक्वेंस में रिकॉर्ड करना है। मेरी मर्जी नहीं है यहाँ पर कि 27 तारीख की एंट्री मैं पहले लिख लूंगा और 4 तारीख की एंट्री मैं बाद में लिखूंगा, फिर 5 तारीख की लिख लूंगा, फिर मैं 25 तारीख की लिख लूंगा। नहीं, ये सीक्वेंसिंगली करना है। जैसे 1 तारीख की एंट्री, 2 तारीख की, फिर 4 तारीख की, फिर 6, फिर 8, 9, 10, 11, 12, 15, जो भी एंट्री इंक्रीजिंग ऑर्डर में, डेट वाइज मैनर, ऐसा कुछ भी कहीं पे भी नहीं चला, चलना चाहिए। इसे कहते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, एक क्रोनोलॉजी के हिसाब से, ठीक है। वेरी गुड। 3 क्वेश्चन, 3 जवाब, आधी डेफिनेशन, फिनिश। अकाउंटिंग क्या है? आर्ट है। किस चीज की आर्ट है? रिकॉर्डिंग, क्लासिफाई, समराइजिंग की। कैसे करनी है recording, classify, summarising? In a significant manner.
ओके, आगे बढ़ते हैं। सर ये तो आपने बता दिया कि ये मुझे करना है, ये है, इसको करना है, इसको सिग्निफिकेंट मैनर में भी करूं, लेकिन सर ये तो बताइए कि सिग्निफिकेंट मैनर में मुझे क्या रिकॉर्ड करना है, मुझे क्या क्लासीफाई करना है या मुझे क्या समराइज करना है। तो दोस्तों बिजनेस में जो भी मेरी ट्रांजैक्शन और इवेंट होंगे मुझे उन्हें रिकॉर्ड, क्लासीफाई और समराइज करना है। ट्रांजैक्शन एंड इवेंट्स। ट्रांजैक्शन क्या होती है? अब जो बिजनेस का लेन देन होता है, सेल, परचेज, सैलरी देना, कुछ खरीद लेना, ये क्या है? ट्रांजैक्शंस है। और इवेंट क्या है? मेरा रिजल्ट क्या रहा उन ट्रांजैक्शन का, वो क्या होता है मेरे लिए? इवेंट होता है। इवेंट बोले तो कि अल्टीमेटली मेरे पास लास्ट में क्या बचा, लास्ट में क्या रहा, उसका रिजल्ट क्या, परिणाम क्या रहा। तो सर अगर रिजल्ट में और तुम्हें ट्रांजैक्शन में फर्क करना है, यानी ट्रांजैक्शन इवेंट में अगर फर्क करना है, तो मैं तुम्हें यहाँ लिखवा देता हूँ। ये एक तुम्हारा एग्जाम का भी क्वेश्चन है, बताओ ट्रांजैक्शन और इवेंट में क्या फर्क होता है। तो transaction is nothing but it is a performance of an act. क्या होता है? परफॉर्मेंस ऑफ एन एक्ट। और इवेंट क्या है? Result of an act. उस एक्ट का रिजल्ट क्या रहा, रिजल्ट क्या रहा उस। अब एग्जाम्पल अगर मैं तुम्हें यहां दिखाऊं इसके, दिख रहा है ये कलर? हाँ, जैसे purchase of goods, sale of goods, expense incurred, ठीक है। रिजल्ट में क्या रहेगा? रिजल्ट में मेरे पास दो ही चीजें बचती हैं अल्टीमेटली। तो वैसे तो क्या क्या, एक तो प्रॉफिट क्या रहा मुझे, प्रॉफिट या लॉस क्या रहा, एक रिजल्ट ये बचता है अल्टीमेटली। तुमने जो भी बिजनेस में कार्यक्रम करे पूरे साल भर, उसका अंत में परिणाम क्या रहा, वो मेरे लिए क्या है, रिजल्ट है। और दूसरा, दूसरा क्या होता है मेरे पास, closing inventory, closing inventory left. Ultimately अंत में मेरे पास क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी बची, तो ये मेरे लिए क्या है, ये मेरे लिए स्पेशल दो इवेंट, ठीक है। अब एक स्टार पॉइंट जरूर लिख लेना यहां पर आज मेरे साथ कि सिर्फ ये इकलौता ऐसा ट्रांजैक्शन है जो मेरे लिए ट्रांजैक्शन भी है और इवेंट भी है। ये, ये पूछेगा वो एग्जाम में, बताओ purchase of fixed asset is a transaction whether it is true और इट इज फॉल्स। तो हमें ये बताना है कि ट्रांजैक्शन जो है ये नहीं है ना ये इवेंट है, ये बोथ है। कैसे बोथ है इसका रीजन मैं अभी बताता हूँ आपको, एक सेकंड के अंदर इसका आंसर लिख दूँ पहले। Purchase of fixed asset is मेरे लिए बोथ ट्रांजैक्शन एंड इवेंट्स, ठीक है। एक सेकंड, एक सेकंड। तो परचेज या सेल, इसको सेल भी, सेल भी लिख लो साथ में, कोई दिक्कत नहीं है। Purchase and sale, purchase and sale of fixed assets मेरे लिए क्या है, ट्रांजैक्शन भी है और इवेंट भी है। कैसे? देखो जब मैंने परचेज करा तब तो ट्रांजैक्शन हो गया, लेकिन जब मैं इसे सेल करूंगा इन फ्यूचर तो क्या मुझे फायदा या नुकसान नहीं होगा इस असेट पर? तो जो मेरा रिजल्ट बचा अल्टीमेटली वहां पर सेल करते टाइम, तो वो मेरे लिए क्या हो गया, इवेंट का पार्ट हो गया। इसलिए क्या होता है मेरे लिए purchase and sale of fixed asset is a, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। तो मेरे पास कुछ तीन चार सवालों के जवाब आ गए। क्या क्या, वापस आते हैं। अकाउंटिंग क्या है, आर्ट है। किस चीज़ की रिकॉर्डिंग, क्लासीफाई, समराइजिंग की। और रिकॉर्ड क्लासीफाई समराइजिंग मुझे कैसे करना है, सिग्निफिकेंट मैनर में। इस सिग्निफिकेंट मैनर में मुझे क्या रिकॉर्ड करना है ये तो बताते चलो, ट्रांजैक्शन और इवेंट। आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, जो कैसी होनी चाहिए, फाइनेंशियल कैरेक्टर की होनी चाहिए। विच आर फाइनेंशियल कैरेक्टर, कैसी होनी चाहिए, फाइनेंशियल कैरेक्टर की होनी। अब फाइनेंशियल कैरेक्टर का मतलब क्या है, एक तो ऊपर जो आधी बात अभी यहाँ पर मैंने छोड़ी हुई है तुम्हारे लिए इन टर्म्स ऑफ मनी, क्यों अब यहाँ पर बताता हूँ, दोनों बातें साथ में चलती हैं क्योंकि दोनों का सेम मीनिंग है। फाइनेंस मतलब पैसा, मनी माने तो पैसा, पैसा, ठीक है। सिग्निफिकेंट मैनर में रिकॉर्ड करना है कौन सी बातों को जिसे मैं पैसों की टर्म से मेजर कर सकता हूँ, जो मेरे लिए मॉनेटरी टर्म में मेजर हो सकती है, सिर्फ मैं वही रिकॉर्ड करूंगा, मुद्रा में जो कनेक्ट कर सकता हूँ। जैसे मैंने किसी से कुछ सेल करा, मैंने किसी को कुछ परचेज करा, मैंने किसी को सैलरी दी, मैंने रेंट दिया, मैंने टेलीफोन एक्सपेंसेस दिए, मैंने इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस पे करे, ठीक है, मैंने कुछ कमीशन दिया या लिया, ये सब मनी में आ सकता है। लेकिन वही सोचो, अगर तुम्हारा कोई बिजनेस है, कोई छोले भटूरों का बिजनेस है, कोई गोलगप्पे का बिजनेस अगर बिजनेस है, उसमें तुमने क्या करा, तुमने उसमें अपना मैनेजर चेंज कर दिया, तुमने अपना सीईओ चेंज कर दिया, उसमें तुमने अपने आप को हटा करके या अपने सीईओ को हटा करके तुम किसको लेकर के आ गए, तुम टिम कुक को लेकर के आ गए, या फिर तुमने रतन टाटा जी को या मुकेश अंबानी जी को अपना सीईओ बना दिया अपनी कंपनी।
इसका मैं कहीं पे रिकॉर्ड रखूंगा क्या? इन द सेंस अकाउंटिंग में मैं इसको रिकॉर्ड कर पाऊंगा? क्यों? क्योंकि क्या मैं उस टिम कुक जिसने एप्पल कंपनी का जो सीईओ है, या मुकेश अंबानी जी या रतन टाटा जी, क्या मैं इनकी नॉलेज, इनकी स्किल को पैसों में तोल सकता हूं? क्या हो तुम ऐसे जो इनकी नॉलेज को बता दो कि सर इनकी नॉलेज इतने रुपए की है, इतने करोड़ की है? नहीं बता सकते। उनके आइडियाज, उनकी नॉलेज, उनकी स्किल वो पैसों में तोल ही नहीं सकते दोस्त, पैसों के कंपैरिजन में वो है ही नहीं। तो जिसे हम पैसों में ही नहीं मेजर कर सकते उसे हम अकाउंट में रिकॉर्ड ही नहीं कर सकते। यही ये कहता है जिसे हम इन टर्म्स ऑफ मनी में तोल सकते हैं उसे ही रिकॉर्ड करेंगे। और साथ में यहाँ जो फाइनेंशियल कैरेक्टर की इसने बात कर दी, ये तो इसने और भी स्पेसिफिकली बता दिया। उनके घर में क्या हो रहा है हमें उससे मतलब नहीं है, वो घर में क्या खरीद रहे हैं, क्या परचेस कर रहे हैं, हम नहीं चाहते वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो। तो क्या रिकॉर्ड? <coughs> ये कहता है जो बिजनेस से रिलेटेड ट्रांजेक्शन हैं, बिजनेस से रिलेटेड हैं, सिर्फ वही रिकॉर्ड होना चाहिए। भाइयों बहनों, क्या बोला इन्होंने? इन्होंने बोला कि जो बिजनेस से रिलेटेड चीजें हैं, जो बिजनेस से रिलेटेड ट्रांजैक्शन इवेंट हैं और जो पैसों की टर्म्स में मेजर हो सकती हैं, उन्हें ही रिकॉर्ड करना। तो इस रिकॉर्डिंग में आप मेरा साथ देंगे? बोलो, बोलते हो हाँ सर, इतनी डेफिनेशन याद हुई या नहीं? पूछूं? चलिए बताइए, क्वेश्चन मेरा जवाब आपका। अकाउंटिंग क्या है? अकाउंटिंग एक आर्ट है। किस चीज की आर्ट है? रिकॉर्डिंग, क्लासिफाई, समराइजिंग की। ये रिकॉर्ड, क्लासिफाई, समराइज कैसे करना है मित्रों? इन अ सिग्निफिकेंट मैनर। ये तो इन सिग्निफिकेंट मैनर में साथ साथ अब यहां पे एक वर्ड और जोड़ देंगे जो कैसी होनी चाहिए, इन टर्म्स ऑफ मनी भी होनी चाहिए। और लेकिन ये मनी में तो है, सिग्निफिकेंट मैनर में मैं रिकॉर्ड कर दूंगा, बट मैं क्या रिकॉर्ड करूं यहां पर वो तो बताते चलिए। ट्रांजैक्शन आईडी वो कैसी होनी चाहिए? फाइनेंशियल कैरेक्टर की होनी चाहिए। अब सब कुछ जब हो ही गया है तो सर ये भी बता दो ये सब मुझे करना क्यों है? मैं रिकॉर्ड कर लूंगा, मैं क्लासिफाई कर लूंगा, मैं समराइज कर लूंगा, मैं सब कुछ सिग्निफिकेंट मैनर में भी कर लूंगा, लेकिन ये कर क्यों रहा हूं मैं, ये तो बताते चलो सर। क्यों? क्योंकि मुझे इंटरप्रेट करना है। किसको इंटरप्रेट करना है? मुझे इंटरप्रेट करना है रिजल्ट को, कि मैंने जो पूरे साल भर कामकाज करा है उससे मुझे नुकसान हुआ या फायदा हुआ। इंटरप्रेट करना है यानी एनालिसिस करना है, ये पहचान करनी है कौन सा बिजनेस मेरे लिए अच्छा है, कौन सा बिजनेस मेरे लिए लॉस वाला है, किस बिजनेस में ज़्यादा फोकस करूं, किस बिजनेस को मैं बंद। तो रिजल्ट का मतलब यहां पर क्या है? पी एंड एल, प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, उसका एनालिसिस को इंटरप्रेट। अब डेफिनेशन तुम्हें याद हो जाती है।
तो एक बार मेरे साथ फिर बोलेंगे अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग आर्ट है, किस चीज़ की रिकॉर्डिंग, क्लास वाइज समराइजिंग की, ये कैसे करनी है सिग्निफिकेंट मैनर में, जो इन टर्म्स ऑफ मनी होनी चाहिए, और क्या रिकॉर्ड करूं ये तो बता चलिए सर जी, जो ट्रांजैक्शन इवेंट है उन्हें रिकॉर्ड करना है, जो कैसे होने चाहिए, फाइनेंशियल कैरेक्टर के होनी चाहिए, और ये सब कार्यक्रम मुझे क्यों करना है, क्यों, क्योंकि मुझे इंटरप्रेट करना है रिजल्ट को। ये है डेफिनेशन, और इस डेफिनेशन से बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। सर इस डेफिनेशन में इतना टाइम क्यों लगाया, क्या एग्जाम में पूछेगा ये? बताओ। नहीं, ये एग्जाम में डेफिनेशन तो नहीं पूछेगा दोस्त, लेकिन ये फाउंडेशन है। अब देखना जो चैप्टर वन का यूनिट वन है उसके अंदर बार बार तुम्हें यही देखने को मिलेगा। इसीलिए मैं यहाँ डेफिनेशन में इतना टाइम मैंने इसलिए लगाया जिससे मेरे आगे के आने वाले जो टॉपिक्स हैं वो तुम्हारे दिमाग में पढ़ते ही क्लिक होंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर इसमें जी तोड़ मेहनत करके टाइम लगाया है। अब देखना जब पढ़ेंगे फंक्शंस तुम खुद ब खुद आंसर बोलोगे। जब मैं पूछूंगा ऑब्जेक्टिव, तुम्हारे अंदर से आवाज आएगी सर ये आंसर मेरे को आता है। ये देखना जब ऑब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है, उद्देश्य कि हम अकाउंटिंग करनी क्यों है, आधे से ज्यादा आंसर यहाँ पर है दोस्त। जब मैं पूछूंगा क्या करते हैं अकाउंटिंग में, तो उसके लिए भी आधे ज्यादा आंसर है यहाँ पर दोस्त। मैं पूछूंगा एडवांटेज क्या है, उसके भी आंसर यहाँ पर है दोस्त। मैं पूछूंगा लिमिटेशन, उसके भी आधे आंसर यहाँ पर है दोस्त। तो ये है डेफिनेशन को अच्छे से समझ लेना, तो हमारी आगे की जर्नी कैसे ईजी स्मूथ, एटलीस्ट इस चैप्टर के लिए, इस यूनिट के लिए तो फैक्ट। तो सर ये चैप्टर नंबर वन क्या एग्जाम में पूछेगा जिसके अंदर छह सात यूनिट आपने बताई हैं? जी हाँ बिल्कुल पूछेगा। इसमें से आपसे आठ से दस नंबर तक का पूछा जा सकता है, तो इसको हल्के में नहीं लेना, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं थ्योरी पोर्शन को हल्के में लेते हैं और पेपर भारी आ जाता है। क्यों? क्योंकि वहां पे थ्योरी पूछ लेता है आपसे पंद्रह से बीस नंबर की, पेपर ऑटोमेटिक भारी हो जाता है। तो वो आठ से दस नंबर का तो यहीं से पूछ सकता है चैप्टर वन से। यहां पर इतनी ज्यादा मस्त मस्त थ्योरी है, और ये थ्योरी के साथ साथ आपकी अकाउंटिंग का फाउंडेशन भी है। जिसको अकाउंटिंग करनी आती है वो जरूरी नहीं कि थ्योरी में स्ट्रांग होगा, इसका फाउंडेशन स्ट्रांग होगा, <coughs> लेकिन जिसको फाउंडेशन क्लियर हो गया, अगर तुम्हारी फाउंडेशन क्लियर हो गई यहां पर आज, फाउंडेशन मतलब यह थ्योरी कॉन्सेप्ट जो इंपॉर्टेंट अकाउंटिंग का बेस है, अगर वो क्लियर हो गया तो बिल्डिंग चाहे जितनी ऊंची बना लो, चाहे बुर्ज खलीफा बना लो, चाहे बुर्ज खलीफा से ऊंची भी बना लो, कुछ असर नहीं पड़ेगा, कुछ डामाडोल नहीं होगी, तुम्हारी बिल्डिंग इंटैक्ट खड़ी रहेगी एकदम। तो इसीलिए हमें फाउंडेशन को इतना स्ट्रांग बनाना है कि कुछ भी हो जाए हमारा कॉन्सेप्ट इतना स्ट्रांग होगा ना कि पेपर में अगर क्वेश्चन पाँच सात नंबर का अगर एक्स्ट्रा भी आ गया, उसने घुमा करके पूछ लिया तो भी हम कर पाएंगे। ये हमारी काबिलियत होगी कॉन्सेप्ट, ये हमें सीखना है। मेरा साथ दो थोड़ा सा, बस थोड़ा सा बेयर कर लो। मुझे पता है तुम्हें प्रैक्टिकल चाहिए इसके अंदर, तुम चाहते हो मैं तुम्हें जनरल एंट्री करवाऊं, पी एंड एल अकाउंट बना दूं, बैलेंस शीट बना दूं फटाफट से, लेकिन नहीं, वो तो करना ही है, वो तो तुम बचपन से ही कर रहे हो। लेकिन जो मेरे साइंस वाले दोस्त जुड़े हैं और जो तुम्हारे जो कॉन्सेप्ट इतने अभी स्ट्रांग नहीं है कुछ बच्चों के, वो भी तो लेकर के चलने हैं ना। और ये पहली बार और आखिरी बार ही पढ़ना है क्या? बार बार फाउंडेशन करनी है? जी नहीं, एक बार ही पढ़ेंगे, ऐसा पढ़ेंगे कि एग्जाम क्लियर करके आएंगे ना। बार बार क्यों पढ़ना है? अटेम्प्ट लगेंगे ही नहीं हमारे। हम एक बार ही ऐसा पढ़ के जाएंगे, ऐसे ही नंबर देने पे मजबूर हो जाएगा। 90 प्लस टारगेट लेके चलेंगे हम, देखना कैसे।
ये हमारी पावर होगी कि आईसीएआई मजबूर हो जाएगा यार इस बच्चे को अगर मैंने पास नहीं करा, इस बच्चे को अगर मैंने नंबर नहीं दिए तो कोई और बच्चा नंबर लेना डिजर्व ही नहीं करता। इस हद तक की मेहनत करनी है, इस हद तक की पढ़ाई करनी है और बस आपको वही करना है जो मैं कहता चलूँ। कॉन्सेप्ट इतना स्ट्रॉन्ग कर देंगे हम कि आईसीएआई खुद मजबूर होगा, यार इसको तो पास करना है, ये बच्चा डिजर्व करता है, इसकी आंसर शीट चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि मुझे फेल करके दिखाओ, दम है तो। वो वाली बात है। इस हद तक कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करवा दूंगा। ठीक है, आगे बढ़ें इसी के साथ। वेरी गुड, डेफिनेशन क्लियर, ये लिख लिया होगा, नहीं लिखा तो स्क्रीनशॉट लेके लिख लो फटाफट से। आगे चलते हैं। हाँ जी, अब आगे बढ़ते हैं। तो अकाउंटिंग देखा हमने, अब अकाउंटिंग करते कैसे हैं, प्रोसेस क्या है अकाउंटिंग की, नेक्स्ट टॉपिक। सर अकाउंटिंग की डेफिनेशन सीख ली हमने, अब प्रोसेस तो बता दो कि क्या क्या स्टेप्स हैं इसके अंदर। प्रोसेस क्या है accounting, process of accounting, process. तो इसमें कुछ स्टेप्स हैं जो फॉलो करने हैं, और ये प्रोसेस का मतलब जानते ही हो कि इसमें कोई भी जो सीक्वेंस है वो आप ऊपर नीचे नहीं कर सकते, कोई भी पॉइंट आगे पीछे नहीं कर सकते। आपको प्रोसेस का मतलब क्या होता है, पहले ये तभी आगे का कार्यक्रम हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। सीधी बात, नो बकवास। तो फर्स्ट स्टेप क्या है दोस्त, स्टेप नंबर वन कि सबसे पहले तो ये आइडेंटिफाई करो कि कौन सी बिजनेस की ट्रांजैक्शन है और नहीं, यानी कौन सी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और इवेंट है मेरे या नहीं, वो आइडेंटिफाई करना। तो पहला स्टेप ही क्या है, आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन किस चीज का आइडेंटिफिकेशन, ऑफ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, क्योंकि इतनी सारी ट्रांजैक्शन, इतने सारे इवेंट होंगे। इवेंट का मतलब क्या, कोई एक घटना घट जाना, घटना इन सेंस की कोई भी पॉजिटिव या नेगेटिव चीज आना। बिजनेस में किसी को हमने हायर कर लिया, किसी अच्छे एम्प्लॉय को हायर कर लिया, तो ये भी तो एक इवेंट है, बट क्या इसे रिकॉर्ड करें? नहीं, क्योंकि हम पैसों के टर्म्स से उसे मेजर नहीं कर सकते। कोई हमें छोड़ के चला गया बिजनेस से, तो क्या मैं लिख के दिखा दूं जनरल एंट्री में ये चला गया, पैसा क्या लिखूं उसके आगे? नहीं है मेरे पास, नहीं लिख सकता मैं उसकी क्वालिटी को, लॉयल्टी को पैसों में नहीं तोल सकता मैं उसकी क्वालिटी, उसकी लॉयल्टी को पैसों में। नहीं है हमारे पास वो पावर कि हम किसी की ईमानदारी, किसी की ऑनेस्टी, किसी की लॉयल्टी को पैसों से खरीद सकें, पैसों में तोल सकें, नहीं है आज, तो नहीं लिख पाएंगे हम। इसीलिए हमें क्या करना है, पहचान करनी है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की और इवेंट की अपने स्टेप वन। ठीक है, पहले आइडेंटिफाई कर लिया, फिर क्या करेंगे सेकंड स्टेप में, चलो जी आइडेंटिफाई तो कर लिया, अब आइडेंटिफाई करने के बाद मुझे एक काम और करना पड़ेगा, मुझे उसके अंदर ये देखना पड़ेगा कि उसमें कितना पैसा इन्वॉल्व है, कितना पैसा है उस ट्रांजैक्शन के अंदर इन्वॉल्व, यानी कि कितने की वो ट्रांजैक्शन इवेंट है, किस अमाउंट का। तो क्या करना, मेजरमेंट करना पड़ेगा। तो मेजरमेंट ऑफ जो ट्रांजैक्शन आइडेंटिफाई करिए फर्स्ट स्टेप पे of financial transactions and event, ठीक। पहले आइडेंटिफाई करा, फिर उसमें मेजरमेंट करा कि कितने पैसा इन्वॉल्व है, देन उसके बाद क्या करेंगे। अब तुमने आइडेंटिफाई कर लिया, तुमने मेजरमेंट कर लिया दोस्त, अब क्या बचा है, अब करो पहला स्टेप जो रिकॉर्डिंग है। मतलब पहला स्टेप की जो प्रैक्टिकल अप्रोच है, ये तो पहचानने का था ना, सिर्फ दूर से देख लिया हाँ ये बिजनेस की ट्रांजैक्शन है, इसमें इतना अमाउंट इन्वॉल्व है। अब एक्चुअल अपनी कला दिखाने की बारी आ गई है, तो कला दिखा दो पहली बार। क्या कला दिखानी है स्टेप नंबर थ्री में, करो करो, हाँ यही आंसर चाहिए, यही आंसर, ये जो है ना जुबां पर, बोलो जुबां केसरी अपना आंसर से, रिकॉर्डिंग, बस रिकॉर्डिंग। <coughs> फोर्थ स्टेप में क्लासिफाइंग, फिर फिफ्थ में समराइजिंग, हो गया ना। पहला क्या करा, आइडेंटिफाई करा, मेजरमेंट करा, फिर रिकॉर्ड, क्लासिफाई, समराइजिंग। फिर उसके बाद स्टेप नंबर सिक्स में एनालाइज करा, फिर हमने एनालाइज एंड इंटरप्रेट, सेम साथ में लिख सकते हैं। और लास्ट स्टेप में क्या करेंगे, यहां पर एक नया वर्ड देखने को मिलेगा हमें। अब लास्ट सेवन नंबर का जो स्टेप होगा उसमें क्या करेंगे, कम्युनिकेशन। अब क्या करना है, कम्युनिकेशन। तो क्या प्रोसेस है, देखो डेफिनेशन समझ ली थी ना अच्छे से, तो प्रोसेस याद करने का झंझट ही खत्म, ये प्रोसेस ऑटोमेटिक याद हो गई तुम्हें। पहले क्या करना, आइडेंटिफाई करना ट्रांजैक्शन इवेंट को जो फाइनेंशियल नेचर की है, देन फिर मेजरमेंट करना है, फिर record, classify, summarising, analyse, interpret, and last ये नया पॉइंट हमें दिखाया आज पहली बार, क्या करना, कम्युनिकेशन करना। कम्युनिकेशन करना है कि नहीं करना है। अब तुमने रिकॉर्डिंग कर ली, तुमने फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करके बैठ चुकी हो, लेजर बना लिए, अकाउंट बना लिया, बैलेंस शीट बना ली, पी एंड एल बना लिया, सब बना लिया। अब उसको खुद ही देखोगे बैठ के, वो कम्युनिकेट करोगे ना, बताओगे जनता को, अपनी वेबसाइट पर अपलोड करोगे, उसका Audit करवाओगे, Audit करवाओगे तभी तो हमारे पास आओगे, तभी तो हम पिक्चर में आएंगे दोस्त। तभी तो इसलिए तुम सीए कर रहे हो कि तुम्हें कंपनी के फाइनेंशियल को Audit करना है, तो ये तो होना ज़रूरी ही है, है ना। अब आओगे तुम, और तुम कब तक Audit नहीं कर पाओगे तो तुम्हें बताया ही नहीं जाएगा कि हाँ जी हमने फाइनेंशियल बना लिए हैं, आइए सर चेक कर लीजिए, बताइए कि हमने क्या गलतियाँ करी हैं, इसमें दिखाइए ज़रा क्या करना है क्या नहीं करना, Audit कीजिए, वेरीफाई कीजिए। तो वो बताएंगे तभी तो वेरीफाई कर पाओगे। वो मोदी जी को बताएंगे तभी तो मोदी टैक्स ले पाएंगे, वो इन्वेस्टर को बता पाएंगे तभी तो क्या होगा, इन्वेस्टर उनको इन्वेस्ट कर पाएंगे, पैसा लगा पाएंगे। तो बताना पड़ेगा।
कम्युनिकेट करना पड़ेगा। तो जैसे कि मैं तुम्हें ये चीज़ें बता रहा हूं, मेरी बात तुम्हारे पास तक पहुंच रही, तुम समझ पा रहे हो। मैं तुम्हें हिंदी में बोल के बता सकता हूं, मैं तुम्हें इंग्लिश में बोल के बता पा रहा हूं, तुम समझ पा रहे हो। तो हमारे और तुम्हारे बीच में जो माध्यम है इस चीज टॉपिक को समझना, किसी भी बात को समझने के लिए, वो क्या है? एक लैंग्वेज। हिंदी इंग्लिश क्या है? एक लैंग्वेज, एक मीडियम है। तो हम लोग जो आपस में बात कर रहे हैं तो हमें एक लैंग्वेज की आवश्यकता पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? Language Hindi, English, sign language, कैसी भी लैंग्वेज हो सकती है, बट लैंग्वेज का होना जरूरी है। उसी प्रकार से जब अकाउंटिंग अपने बारे में जनता को बताएगा तो क्या उसे लैंग्वेज की जरूरत नहीं पड़ेगी? पड़ेगी ना। क्या हमारा बिजनेस जब दुनिया को चिल्ला चिल्ला के बताएगा हम इतना अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, हमारे पास इतना प्रॉफिट है, आओ हमारे ऊपर इन्वेस्ट करो, हमें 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 और आगे लेके चलो, हमारे स्टॉक के शेयर खरीदो, हमारे स्टॉक मार्केट में लिस्ट करवा दो, हमें ये कर दो, हमें वो कर दो। जब बिजनेस ये बताएगा तो क्या उसे एक लैंग्वेज की आवश्यकता नहीं पड़ेगी? क्या बिजनेस बोल सकता है खुद से? हम तो बोल सकते हैं दोस्त, हम तो लिख भी सकते हैं, क्या बिजनेस खुद से बोल पाएगा? नहीं बोल पाएगा। तो उसके लिए भी तो लैंग्वेज होनी चाहिए कोई। हम आपकी बात से तो चलो आज एक बात और सीख लेते हैं कि बिजनेस के लिए लैंग्वेज है वो कोई और नहीं है, वो यस, ये बात निकला ना जुबान से सर, यही आंसर चाहिए था। तो ये लिखो स्टार पॉइंट एक और, accounting is the dash of. अरे डैश क्यों लिखा है? हमें आंसर पता है यहाँ पे क्या फिल होगा दोस्त, ये इसलिए लिखा है क्योंकि मैं इसको अलग कलर से लिखना प्रेफर। तुमने इतना अच्छा सही आंसर दिया है, मेरा मजा ही आ गया। Accounting is the language. क्या अकाउंटिंग के माध्यम से ही हमें पता नहीं चलता है कि बिजनेस कैसा चल रहा है, अच्छा चल रहा है या बुरा चल रहा है? अकाउंटिंग तो हमें बताती है कि बिजनेस का अच्छा है या बुरा है, इसने प्रॉफिट किया, इसने लॉस किया, इसने पैसा लेके भाग गया ये, या ये चोर आदमी है, या इसका बिजनेस डूबने वाला है, या इसका बिजनेस ग्रो करने वाला है। ये कहाँ से पता चलता है? जब हम उसके अकाउंटिंग फाइनेंशियल को देखते हैं तभी तो पता चल पाता है हमें। जी हाँ, accounting is the language of business. समझ आया लोग क्या पढ़ रहे हैं, किस तरीके से पढ़ रहे हैं, ये फाउंडेशन बनाना जरूरी क्यों है? अभी मैं तुम्हें बनवा दूं सीधा trial balance, P and L balance sheet, लेकिन तुम्हें उसका कोर ही नहीं पता ये क्यों बना रहे हैं, तो कितना ही आगे जा पाओगे इस संसार में। तुमसे बड़े बड़े जो तुम्हारे कॉम्पिटिटर होंगे वो तुम्हें रगड़ के आगे निकल जाएंगे अच्छे से, अगर तुम्हें कॉन्सेप्चुअल नॉलेज नहीं होगी, तुम्हें पता नहीं होगा कि हम ये पढ़ रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं। Trial balance, P and L balance sheet बना करके मैं तुम्हें आज बता दूं और तुम आज सीख भी जाओगे, तुम्हें लगेगा सर ने बहुत अच्छा पढ़ा दिया, मजा ही आ गया, सीधा प्रैक्टिकल करवा दिया, ये तो पेपर में आने वाली चीज़ है। लेकिन पेपर में पास होना क्या सिर्फ टारगेट है?
या जिंदगी में पास होना टारगेट है? डिसाइड करो आज। अगर जिंदगी में पास होना है और जिंदगी में अगर टॉप करना है तो कॉन्सेप्चुअल नॉलेज और व्हाट से ज़्यादा वाई पे फोकस करना पड़ेगा दोस्त, तभी आगे बढ़ पाओगे। वरना एक से बढ़कर एक तुर्रम खां हमारा वेट कर रहे हैं कि अगर हमने उन्हें मैच नहीं करा, उन्हें सरपास नहीं करा, तो वो हमें कब रौंद के आगे निकल जाएंगे। तो अपने आप को आज से ही इतना स्ट्रांग बनाएंगे, क्योंकि आज पहला दिन है और हमें पता होना चाहिए कि हम क्या पढ़ने वाले हैं और क्यों पढ़ने वाले हैं, वो बहुत ज़रूरी है। और हमारा तो कोर्स का नाम ही क्या है, CA foundation. हाँ, तो फाउंडेशन इतना स्ट्रांग होना चाहिए ना यार, कोई देखे तो लगे कि यार ये बंदा है जो सीए कर रहा है, ये लड़की है जो सीए कर रही है, लग रहा है इसके एटीट्यूड में देख रहा है, कॉन्सेप्ट पावर है, दिख रही है कि हाँ यार ये है कोई सीए एस्पिरेंट, ना कि वो जिसे बस हाँ ठीक है जनरल का फॉर्म आता है, लेजर बना दिया, खत्म हो गया, लेकिन उसके पीछे क्यों हो रही है चीज़ें, इसका नॉलेज ही नहीं है। क्या वो अगर वो सीए बन भी गया तो बहुत खराब सीए बनेगा, नहीं बनेगा? तुम ही बताओ। क्या वो फरहान जैसा नहीं हो जाएगा थ्री इडियट के, जिसने कहा था अगर मैं इंजीनियर बन भी गया तो बहुत खराब इंजीनियर बनूंगा? क्या उसके बाद ऐसा नहीं होगा अगर वो सीए बन भी गया तो बहुत खराब सीए बनेगा, उसको नॉलेज ही नहीं है कॉन्सेप्चुअल। रटवा दूं मैं चार एंट्री और चार क्वेश्चन, हो गया तुम्हारा बेड़ा पार, पास तो उससे भी हो जाओगे, लेकिन क्या पास होना एग्जाम में जरूरी है या लाइफ में पास होना जरूरी है, लाइफ में टॉप करना जरूरी है? इसके लिए हमें ये पढ़ना है। इसके लिए तुम्हें कुछ क्लासेस, इनफैक्ट ये एक चैप्टर मेरे साथ झेलना पड़ेगा। और झेलना क्या है, मैं तुम्हें बोर होने नहीं दूंगा। अभी तक बोर हुए क्या इस चैप्टर में जितना हमने पढ़ा? लगा कुछ इलॉजिकल था या बेबुनियाद था, ऐसे ही बता रहे हैं सर, टाइम पास कर रहे हैं कि मुझे रीजनिंग देता चल रहा हूं मैं तुम्हें, जिससे तुम्हें ये ना लगे कि सर ऐसे ही बेबुनियाद है ये हमें पढ़ना। ये बेबुनियाद नहीं, यही तो असली बुनियाद है दोस्त, यही तो फाउंडेशन है, इसी को लेके चलते हैं, ठीक है। तो हमने क्या क्या देखा, हमने अकाउंटिंग की डेफिनेशन देखी, हमने देखा अकाउंटिंग करते कैसे हैं, व्हाट इज द प्रोसेस और क्यों करते हैं, और अकाउंटिंग की लैंग्वेज, अकाउंटिंग सॉरी अकाउंटिंग खुद एक लैंग्वेज है बिजनेस की, ठीक है। और हमें क्या करना है, कम्युनिकेट करना है अपने जो भी हमने फाइनेंशियल्स बनाए हैं। अब यहाँ सर एक क्वेश्चन आता है कि हमें कम्युनिकेट करना है तो किससे कम्युनिकेट, इसके लिए आपको मिलना पड़ेगा मुझसे एक ब्रेक के बाद, यानी अगली क्लास में। क्यों? क्योंकि मैं जितना समझता हूँ ये फर्स्ट क्लास है और इसमें पहली क्लास में इतना तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि तो अगर तुम वाई समझ गए कि पढ़ना है क्यों तो बहुत है। और डेफिनेशन तुम्हें याद हो चुकी है, एक बार और रीड करना, जैसे बताइए वैसे ही करना, क्वेश्चन पूछना जवाब देना। अगर सी सूखी सूखी रटोगे तो भूल जाओगे, क्वेश्चन के साथ रटोगे, क्वेश्चन के साथ समझोगे तो ऑटोमेटिक आंसर आएगा, ठीक है। और प्रोसेस देखा और हमने एक बहुत ही ट्रू फॉल्स का दो क्वेश्चन देखे, एक ये क्वेश्चन देखा, एक वाला फिक्स एसेट वाला देखा था, ट्रांसफर इवेंट वाला। हमने कुछ बेसिक बेसिक काफ़ी अच्छी चीज़ें कवर कर ली हैं फर्स्ट क्लास के लिहाज से भी, है ना। तो आई होप आपको समझ आया होगा अच्छे से।
और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में, इनफैक्ट नेक्स्ट एपिसोड में। और आज के शो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। और मुझे बताना कि कैसा लगा, अच्छा लगा तो ज़रूर बताना, और अगर आपको लगता है कि इसमें हम कुछ इंप्रूवमेंट कर सकते हैं तो वो भी ज़रूर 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 बताना, जिससे क्या कर सके आपके एक्सपीरियंस को मैं और अच्छा इन्हांस कर सकूँ। और मुझे सबसे ज़रूरी बात ये बताना है कि क्या लेक्चर स्लो था या फास्ट था। अगर स्लो था तो क्या मुझे थोड़ा और पेस लेके चलनी है, क्योंकि हो सकता है कुछ बच्चों को थोड़ा फास्ट देखने की आदत तो टू एक्स वाले बन गए हो, हर वीडियो को तुम्हें टू एक्स पे देखना है, तो मैं लेक्चर थोड़ा और फास्ट मैंने लेके, क्योंकि मैं बहुत तेज़ भी पढ़ा सकता हूँ, तुमने बीच में देखा भी होगा, मैं उस तरीके से भी लेके चल सकता हूँ। और अगर तुम्हें चाहिए स्लो तो स्लो भी लेके चल सकते हैं। अब जो स्लो वाले लेकर के चलूँगा मैं तो फ़ायदा सबका होगा, जिन्हें थोड़ा स्पीड पसंद है वो वीडियो को बढ़ा सकते हैं 1.25, 1.5 पे। लेकिन अगर मैं पहले से ही फास्ट करता हूँ उनके पास स्लो का ऑप्शन तो फिर उतना अच्छे से काम नहीं करेगा, मज़ा भी नहीं आएगा फिर। तो थोड़ा मैं बताना कि ठीक था, इसको तेज़ करना है कि स्लो करना है, वो एक बार मुझे कंफर्म कर देना। बाकी आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक की ओर, चैप्टर वन के यूनिट वन की ओर आगे बढ़ेंगे और इलेबोरेटिवली और विस्तार से आगे बढ़ेंगे और कॉन्सेप्ट में घुसेंगे अच्छे से और हर कॉन्सेप्ट क्लियर करते चलेंगे। कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछना। मैं आपका दोस्त, आपका भाई, आपका साथी इस सीए सफ़र का बिल्कुल भी आपको एटलीस्ट इंग्लिश वाला सफ़र तो नहीं करने दूंगा, हिंदी वाले सफ़र में बड़ा मज़ा आने वाला है इस जर्नी में। तो फर्स्ट लेक्चर को यहीं पे विराम देते हैं और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट। Thank you.